नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपका गोदोहनम् पाठ का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन लेकर के आऊंगा, तो आप लोगों ने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ चारों भागों को अच्छे तरह से पढ़ लिया है। अब हम कंप्लीट चैप्टर रिवीजन करेंगे और इसके बाद फिर हम इसका सॉल्यूशन देखेंगे। लेकिन मैं आपको पहले इससे बता दूं कि जो ये हमारा कृष्णचंद्र त्रिपाठी जी के द्वारा रचित गोदोहनम् पाठ है, ये चक्रव्यूहम से लिया गया है। किससे? चक्रव्यूहम से लिया गया है। इसमें एक व्यक्ति अपने धन धान और सुखी समृद्ध बनने के लिए अपनी गाय का एक महीने तक दोहन नहीं करता, अर्थात उसकी गाय प्रतिदिन तीन से चार लीटर दूध देती थी। तो उसने सोचा कि क्यों प्रतिदिन दूध दोहन करने से अच्छा है कि हम क्यों ना इसको एक महीने के बाद सीधा इकट्ठा दोहन करेंगे, तो एक साथ कम से कम सौ, दो सौ, डेढ़ सौ लीटर दूध निकलेगा और एक साथ हम उसको बेच देंगे, जिससे हम धन धान से समृद्ध हो जाएंगे। ऐसी मन में लालच रखते हुए एक महीने तक गाय का दोहन नहीं करता है। उसका क्या परिणाम होता है यहां पर इस पाठ में बतलाया गया है। तो आप लोग बिल्कुल तैयार हो जाइएगा। आप लोगों ने पार्ट वन, पार्ट टू में आप सब कुछ पढ़ा हुआ है, बस इसमें थोड़ा सा रिवीजन करना है। तो रिवीजन को हम पाठ को करेंगे, आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। लिखा हुआ है स्क्रीन पर, कक्षा नौवीं संस्कृत Shemushi प्रथमो भागा गोदोहनम्, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। ध्यान रखना, इसमें उसी प्रकार से हम शुरुआत करेंगे जैसे हमने फर्स्ट पार्ट में किया था। भाग एक में देखिए पाठ का परिचय पढ़ेंगे पहले, फिर इस पर हम आगे चर्चा करेंगे। देखें लिखा हुआ है, यह पाठ कृष्णचंद्र त्रिपाठी के द्वारा, यह पाठ कृष्णचंद्र त्रिपाठी के द्वारा रचित चक्रव्यूहम नामक पाठ से संपादित किया गया है। यह एक नाटक है जिसमें ऐसे व्यक्ति का कथानक है जो धन धान और सुखी बनने की धारणा से अपनी गाय का एक महीने तक भर तक दूध नहीं निकालता, जिससे महीने के अंत में जब वह एक साथ दूध निकालने की इच्छा से वह पुनः दूध दोहन करने जाता है, तब गाय का दूध थनों में सूख जाता है। ठीक, अर्थात वह जब एक महीने के बाद जाता है तो गाय का दूध फिर उसमें नहीं निकलता है, और निकलेगा भी कैसे, सूख जाएगा दूध। अब इसका पाठ का सार देखेंगे हम। ठीक, पाठ के सार में क्या बतलाया गया है ध्यान से देखिएगा। इस नाट्यांशः, इस नाट्यांशः चक्रव्यूहम इति पुस्तकात् संक्षिप्त संपाद्य च उद्धृतः। अस्मिन् नाटके एतादृशस्य जनस्य कथानकम् अस्ति, यः धनवान् सुखाकांक्षी च भवितुम् इच्छुकः मासपर्यन्तं दुग्धदोहनादेव विरमति। येन मासान्ते धेनु शरीरे संचितं पर्याप्त दुग्धम् एकवारमेव विक्रीय संपत्तिं अर्जयितुं समर्थः भवेत्। परं मासान्ते यदा सा दुग्धदोहनाय प्रयतते तदा सा दुग्धबिन्दुम् अपि न प्राप्नोति। दुग्ध प्राप्ति स्थाने सा धेनु प्रहारै रक्तरंजिता भवति, अवग-, अवगच्छति च यत् देव दैनन्दिनी कार्यं यदि मास पर्यन्तं संगृह्य क्रियते तदा लाभस्य स्थाने हानिरेव भवति।
देखिए इस पाठ का पूरा सार है ये, उन्होंने एक छोटे से रूप में कह दिया है। कैसे देखें, पहले आप इसका अर्थ देख लें। अब उन्होंने क्या बताया है कि यह नाटक का अंश चक्रव्यूह इति पुस्तकात पुस्तक से संक्षिप्त रूप में लिया गया है, संपादित किया गया है या उद्धृत किया गया, लिया गया। अस्मिन नाटके, इस नाटक में एतादृशस्य जनक कथाना, एक ऐसे व्यक्ति की कथा को वर्णित किया गया है। या धनवान, वह धनवान सुखाकांक्षी और भवितुम इच्छुक, वह धनवान और सुख समृद्ध होने की इच्छा से एक महीने तक दुग्ध दोहनम, दूध दोहन करना बंद कर देता है। एन माने इसके कारण से मासांते, मास के अंत में धेनु शरीरम संचितम पर्याप्त दुग्धम एक बारम। क्यों? क्योंकि वह महीने के अंत में गाय के शरीर में संचित दूध की मात्रा एक बार में बेच करके संपत्ति अर्जितुम, इकट्ठा धन प्राप्त करने में समर्थ हो जाए होने की इच्छा से। पर परंतु महीने के अंत में जैसे ही वह दूध दोहन के लिए जाता है तदा तब वह दूध की एक बिंदु भी प्राप्त नहीं करता और दूध के स्थान पर धेनु के द्वारा मारे जाने पर, प्रहार करने पर खून से लथपथ होकर के वह जाता है। यत दैनंदिनी कार्यम, जो प्रतिदिन का कार्य प्रतिदिन नहीं करता है, महीने के पर्यंत संग्रहित करता है, तथा लाभ के स्थान पर उसको हानि ही होती है। ये अर्थात हमें जो दिन, जिस दिन का काम है उसी दिन कर लेना चाहिए, उसको एक महीने तक या आगे के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। इस पाठ का सार यही है। ठीक ठीक। और अब यहां देखें, एस एतद, एतद का रूप है ये एषः, ठीक, एषः एतद का रूप है, एतद सर्वनाम रूप है। ठीक, नाट्यांश मतलब नाटक का अंश, नाट्य प्लस अंश बराबर नाट्यांश, तो यहाँ दीर्घ संधि हो गई है। चक्रव्यूहम एक ग्रंथ है, एक पुस्तक है, उसी से लिया गया है हमारा ये पाठ। इति पुस्तकात, पुस्तकात में जैसे रामात वैसे ही पुस्तकात, तो सप्तमी वो पंचमी का एक वचन लगा हुआ है इसमें। संक्षिप्त में सम उपसर्ग है, क्षिप धातु है, सम उपसर्ग है, क्षिप धातु है, ठीक, और ल्यप प्रत्यय लगा हुआ है, ल्यप प्रत्यय लगा हुआ है। संपाद्य चा उद्धृता, संपाद्य चा उद्धृता, उद्धृत किया गया। अस्मिन, अस्मिन माने इस नाटक, नाटकी, नाटके में, नाटक में सप्तमी का एक वचन यहां पर लगा हुआ है। एतादृश्य में षष्ठी का एक वचन लगा है, ठीक। जनस्य में भी षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। कथानकम अस्ति माने है, यह, ये भी हमारा यद का रूप है, यद, यद माने जो, यद का मतलब क्या होता है, जो, और ये प्रथमा एक वचन में बनेगा यह यम एन, यह यम एन, इसमें यस्मात् यस यस्मिन, इस प्रकार से रूप बनते हैं। ठीक, धनवान में हमारा सानच प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक, मतुप प्रत्यय लगा है धनवान, धन शब्द में मतुप प्रत्यय, सुख आकांक्षी, तो यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी, सुख प्लस आकांक्षी, सुख चाहने की इच्छा से, और चा माने और, भवितुम में भूधातु है, तुमुन प्रत्यय है, इच्छुकः में इच्छुक। मास पर्यंतम, माँ एक महीने के बाद, दुग्ध दोहना देव, तो यहाँ पर भी व्यंजन संधि है, दुग्ध दोहनात, दुग्ध दोहन से वे रुक्तति माने रुकता है, विरमति विरम धातु है, ठीक, रुकने के अर्थ में, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में, एन में तृतीय विभक्ति, मासांति में मास प्लस अंत्य में दीर्घ संधि लगी हुई है। ध्यानोह बना हुआ है हमारा षष्ठी विभक्ति द्विवचन, ठीक, षष्ठी विभक्ति वो एक वचन, धेनोह शरीरे, धेनु की गाय के शरीर में, सप्तमी का एक वचन, संचितम माने संचित करना, एकत्रित करना, दुग्धम एक वारम यो, विक्रिय में भी उपसर्ग है, क्री धातु है, ठीक, विक्रिय। संपत्तिम अर्जयितुम, संपत्तिम अर्जयितुम, यहाँ पर संपत्ति अर्जन करने के लिए यहाँ तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है। भवेत में एत एताम एयु विधिलिंग लकार लगा हुआ है, भूधातु है, ध्यान रखना। परम माने परंतु, मासांते माने महीने के अंत में दीर्घ संधि, यदा माने जब, सा माने वह, दुग्ध दोहनाय चतुर्थी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, दुग्ध दोहनाय चतुर्थी विभक्ति का एक वचन, दुग्ध दोहन के लिए प्रयतते माने प्रयास करता है या जाता है। तदा माने तब, शाह माने वह, दुग्ध बिंदु माने दूध की बिंदु, अपि न अपि माने भी, न माने नहीं, प्राप्नोति माने प्राप्त करता है। तो प्रा उपसर्ग है इसमें, आप धातु है और यहां बनेगा प्राप्नोति, प्राप्नोति प्राप्नुतः प्राप्नुवन्ति, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में बनेगा प्राप्नोति। आप धातु लाभ प्राप्त करने के अर्थ में है। दुग्ध प्राप्ति स्थाने में सप्तमी विभक्ति का एक वचन है, शाह माना वह, धेनों में षष्ठी का एक वचन, प्रहारे में प्रहार के द्वारा तो सब तृतीय का बहुवचन होगा, तृतीय विभक्ति का बहुवचन जैसे रामई ही वैसे प्रहारई ही। ध्यानों में यहाँ हमारा बनेगा जैसे मधु का मध्वोह बनता है वैसे धेनोह बनेगा, ठीक। फिर यहां बनेगा रक्त रंजिता भवति, रक्त रंजिता मधु का मध्वो बनता है वैसे ही धेनो, यहाँ भू धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, अवगच्छति तो यहाँ पर भी हमारा अव उपसर्ग लगा हुआ है, गच्छति गच्छता गच्छन्ति बना हुआ है, तो अवगच्छति। चा माने और, यत माने जो, दैनंदिनम माने प्रतिदिन की डेली, कार्यम माने कार्य को, यदि माने जो, मास पर्यंत महीने के अंत में करता है, संग्रह करके इकट्ठा करके, क्रियते क्रियते क्रियन्ते, तो ये आत्मनेपद की क्रिया वो कर्मवाच्य की क्रिया लगी हुई है, लट लकार एक वचन की, ठीक। लाभस्य में षष्ठी विभक्ति स्थाने में सप्तमी का एक वचन, हानि रेव हानि प्लस एव विसर्ग संधि हो जाएगी यहाँ, और भवती माने लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन।
भू धातु है, ठीक। तो उन्होंने कहा इस नाटक, यह नाटक का अंश चक्रव्यूह इति पुस्तक से संक्षिप्त रूप में उद्धृत किया गया है और इस नाटक में यह एक व्यक्ति के कथन कथानक के बारे में बताया गया है कि जो धनवान बनने और सुख की इच्छा रखने के कारण क्या है, महीने भर अपनी गाय का दोहन करना बंद कर देता है और जिसके कारण से महीने के अंत में शरीर में और धेनु के शरीर में संचित पर्याप्त दुग्ध एक बार में बेच एक बार में बेच करके संपत्ति को अर्जित करने की इच्छा से वह महीने भर दुग्ध दोहन के लिए फिर जाता है, तदा वह एक बिंदु भर दूध भी प्राप्त नहीं कर पाता है और दूध के स्थान पर धेनु के द्वारा पैरों से प्रहार करने पर वह खून से लथपथ हो जाता है। इसके बारे में उन्होंने पूरा इसमें बताया है, ठीक। चलिए आगे अनुवाद देख लें आप, तो उन्होंने क्या बताया है कि नाटक का यह अंश कृष्णचंद्र त्रिपाठी महोदय द्वारा रचित चक्रव्यूह पुस्तक से संक्षिप्त में संपादित करके उद्धृत किया गया है। इस नाटक में ऐसे व्यक्ति का कथानक है जो धनवान और सुख का अभिलाषी बनने के लिए एक महीने तक दूध नहीं दुहता, जिससे वह गाय के शरीर से संचित पर्याप्त दूध को एक बार में बेच करके धन कमाने में समर्थ हो जा हो जाना चाहता है, परंतु एक माह बीतने पर जब वह दूध दोहने के लिए प्रयत्न करता है तब वह दूध की एक बूंद भी प्राप्त नहीं करता। दूध प्राप्त करने के स्थान पर वह गाय के प्रहार से लहूलुहान हो जाता है हो जाता है कि प्रतिदिन के कार्य को यदि महीने तक एकत्र किया जाता है तो लाभ के स्थान पर हानि ही उठानी पड़ती है। अब यहां से ये तो पाठ का सार था, अब यहां से कहानी क्या होगी, प्रारंभ होगी। प्रथम दृश्य, प्रथम दृश्यमम, देखें प्रथमम दृश्यम, पहले दृश्य है और पहला पैराग्राफ है, यहां से शुरुआत हो रही है। अब आप लोग तैयार हो जाएं, अपनी पुस्तक अपने पास जरूर सामने रखें, ठीक। मल्लिका मोदकानी, मल्लिका मोदकानी साधयंती मंद स्वरेण शिव स्तुतिम करोति ततः प्रविशति मोदक मोदक ग्रंथम अनुभवन प्रसन्न मना चंदनम चंदना। मल्लिका मोदकानी माने लड्डुओं को, मोदकों को, साधयंती माने बनाते हुए, मंद स्वरण माने धीरे धीरे स्वर से शिव स्तुति करोति माने भगवान शिव की स्तुति को करती है मल्लिका। ततः प्रविशति उसी समय प्रवेश होता है मोदक गंधम, लड्डुओं की गंध को अनुभवन माने अनुभव करते हुए, प्रसन्न मना मन प्रसन्न मन से चंदना, प्रसन्न मन से चंदन, उसी समय प्रवेश होता है चंदन का और वह लड्डुओं की गंध को अनुभव करते हुए अपने मन को प्रसन्न करता है। क्यों? मोदकानी, देखिए मोदकानी में मोदकम मोदके मोदकानी प्रथमा का बहुवचन, मल्लिका में प्रथमा का एक वचन, साधयति साधयतः साधयंती माने बनाती है, बनाते हैं, बनाती बनाती है, बना, दो व्यक्ति बनाते हैं और बहु बहुत सारे व्यक्ति बनाते हैं।
साधयंती माने बनाती है, लड्डुओं को बनाती है, एक लड्डू को नहीं बहुत सारे लड्डू। मंद स्वरण में तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। शिव स्तुतिम में प्रथमा का एक वचन, करोति माने करोति कुरुतः कुर्वन्ति, ऐसे बनेगा तो लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप हो जाएगा। ततः प्रविशति प्रविशितः प्रविशंति, यहाँ पर भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, मोदक गंधम लड्डुओं के गंध को अनुभव करता है, गंध को अनुभव करता है, गंध का अनुभव करता है, तो यहाँ पर भी आपका द्वितीय विभक्ति अनुभवन सत्री प्रत्यय है, अनुभव करता है। प्रसन्न मना मन प्रसन्न मन से, देखिए तृतीय विभक्ति बना प्रसन्न मना में तृतीय विभक्ति है और चंदना में प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है। अब देखें यहां से हमारा नाटक प्रथम दृश्य में नाटक प्रारंभ होता है। नाटक के आधार पर भी इसमें पात्र हैं और पात्र के आधार पर इसमें वर्णन है, ध्यान रखें। तो चंदन क्या कहता है? आहा सुगंधस्तु मनोहरा विलोक्य अय मोदकानि रच्यन्ते प्रसन्न भूत्वा आस्वादयामि तावद मोदकम गृहीतुम इच्छति। आहा बोले सुगंधम अस्तु मनोहरा, बहुत सुंदर सुगंध है, विलोक्य देख करके अये मोदकानी ये ये लड्डू रच्यन्ते रच रही हो बना रही हो, प्रसन्नम भूत्वा प्रसन्न होकर के, आस्वादयामि तावत मैं इसका स्वाद लेना चाहता हूं, मोदकम गृहीतुम इच्छति और मुझे अब लड्डू चा मतलब मोदक लड्डुओं को ग्रहण करने की इच्छा से कहता है आस्वादयामि तावत मैं इनका ये स्वाद लेना चाहता हूं। ठीक। आह सुगंधस्तु मनोहरा, विलोक में लोक धातु है, ल्यप प्रत्यय, मनोहरा में प्रथमा सुगंधा प्लस अस्तु विसर्ग संधि हो जाएगी। मोदकानी में यहाँ प्रथमा का बहुवचन है, रच्यते रच्येति रच्यन्ते, तो यहाँ पर भी हमारा क्या है बहुवचन है, रच्यति रच्यतः रच्यन्ति। अब यहाँ देखें प्रसन्न भूत्वा में त्वा प्रत्यय है, आस्वादयामी में उत्तम पुरुष की क्रिया लगी हुई है और प्रथम पुरुष एक वचन, वो उत्तम पुरुष एक वचन की तावत मोदकम गृहीतुम इच्छति, गृहीतुम में तुमुन प्रत्यय, इच्छति इच्छता इच्छन्ति, तो यहाँ लट लकार लगा हुआ है। फिर मल्लिका क्या कहती, जब उसने कहा कि लड्डू बहुत अच्छे हैं और मैं इनकी क्या है इनका स्वाद लेना चाहता हूं, तब मल्लिका कहती है। मल्लिका कौन है अभी ये स्पष्ट नहीं है पूरे पाठ में, ये बाद में पता चलता है क्योंकि भाग एक दो में तो पढ़ चुके हैं क्योंकि उसकी पत्नी है मल्लिका। ठीक, तो अब ये आगे अभी तक पता नहीं है कि ये किस कौन है, लेकिन बस पाठ चालू हो गया है। मल्लिका लड्डू बना रही है और चंदन का प्रवेश होता है। तो अभी तो ये भी जान सकते हैं कि चंदन बच्चे लड़का भी हो सकता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि उसकी पत्नी है मल्लिका। मल्लिका सा क्रोधम, क्रोध के जैसे उसने कहा कि मुझे लड्डू चाहिए और खाने की इच्छा से, स्वाद की इच्छा से, तो सा क्रोधम क्रोध के साथ, विरम विरम रुको रुको, मां स्पृश एतानी मोदकानी, लड्डुओं को स्पर्श भी मत करना, एतानी मोदकानी, इन लड्डुओं को स्पर्श भी मत करना। सा क्रोधम, सा क्रोध अव्ययीभाव समास है, ध्यान रख लेना, ठीक। क्रोधेन सहितम, क्रोध के साथ, विरम विरम माने रुको रुको, मा माने मत, स्पृश माने स्पर्श, एतानी एतम एते एतानी, तो प्रथमा का बहुवचन, मोदकम मोदके मोदकानी प्रथमा का बहुवचन। इन लड्डुओं को अभी स्पर्श भी मत करना। मल्लिका, अब चंदना, चंदन क्या कहता है? चंदन को देखना, चंदन कहता है किम अर्थम क्रुध्यसी, क्या कारण है, क्या कारण है, किस कारण से क्रोध होती हो तुम? क्रुध्यसी, यहाँ मध्यम पुरुष एक वचन की क्रिया लगी है क्रुध्यसी, ठीक। तो इसीलिए तुम क्रोध क्यों करती हो? तव हस्त निर्मितानि मोदकानि दृष्ट्वा अहम जिह्वा लोलुपताम नियंत्रितुम अक्षमा अस्ति किम न जानासि त्वमिदम। तुम्हारे हाथों से निर्मित लड्डुओं को देख करके अहम माने मैं, मेरी जिह्वा माने जीभ, लोलुपता माने लालच से भर जाती है और नियंत्रितुम मैं नियंत्रण करने में अक्षम माने फिर सफल नहीं, मैं नियंत्रित करने में सक्षम नहीं रहता हूं। फिर क्या अस्मि किम न जानासि, यह तुम नहीं जानती हो, इदम तुम यह जानती नहीं हो कि तुम्हारे द्वारा जो हाथ से लड्डू बनते हैं उन्हें देख करके मेरी जीभ से लार टपकने लगती है, लालच आ जाता है, जिसे मैं कंट्रोल नहीं कर पाता हूं, ये तुम सब जानती नहीं हो। फिर उन्होंने कहा देखें ताओ, ताओ कहाँ का रूप है? अहम आवाम, अहम माम मया मह्यम मम मत मई है, तो ये हो गया अस्मत, लेकिन ये त्वाम युष्मत के रूप है, त्वाम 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 तो त्वम त्वाम त्वया तुभ्यम तुभ्यम त्वत त्वयि त्वत तव त्वयि षष्ठी विभक्ति। तुम्हारे हस्त माने हाथ, निर्मितानि माने हाथों से, तुम्हारे हाथों से निर्मित, तो निर्मितम निर्मिते निर्मितानि प्रथमा का बहुवचन, मोदकम मोदकी मोदकानि प्रथमा का बहुवचन। दृष्टवा में दृश्य धातु है, कित्वा प्रत्यय है, दृष्टवा बन गया है इष्ट तो होकर के। अहम प्रथमा का एक वचन, जिह्वा लोलुपताम ये षष्ठी का बहुवचन, वो जिह्वा के लालच में सप्तमी का एक वचन, नियंत्रितुम में तुमुन प्रत्यय है, अस्मि किम माने क्या, ना माने ना, जानासी बना हुआ है मध्यम पुरुष का, त्वम माने तुम और इदम माने यह, ठीक। क्या तुम यह नहीं जानती हो कि तुम्हारे द्वारा हाथ से बने हुए लड्डुओं को से मेरा लालच होता है और लालच को फिर मैं कंट्रोल नहीं कर पाता हूं। मल्लिका, फिर मल्लिका कहती है सम्यक जानामि नाथ। अब यहां स्पष्ट हो गया है कि वह उसका पति है चंदन, मल्लिका का, और मल्लिका सम, और चंदन की कौन है? पत्नी है, क्योंकि नाथ शब्द आ गया, नाथ शब्द से ये पता चला है और कहीं कुछ नहीं। नाथ, नाथ का मतलब स्वामी, पति, परमेश्वर, ध्यान रख लेना। सम्यक जानामि नाथ, सब कुछ सही रूप से, सभी सब कुछ जानती हूं स्वामी। जानामि आमी आवाह आमी आवो आमी आवाह आमा, ये बना हुआ है। उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया है। सम्यक माने सही, सब कुछ जानती हूँ या सही रूप से ठीक ठीक प्रकार से सब, नाथ माने स्वामी जानती हूँ, संबोधन है पूरे में, संबोधन का एक वचन लगा हुआ है। परम एतानि मोदकानि पूजन पूज पूजानि निमित्तानि संति, परंतु बोले सब कुछ जानती हूँ स्वामी, परंतु एतानि माने ये और मोदकानि माने लड्डू, पूजा निमित्तानि संति, पूजा के निमित्त के लिए, पूजा के लिए है। और पूजानी माने प्रथमा का बहुवचन, निमित्तानि पूजा निमित्तानि, निमित्तानि प्रथमा का एक वचन, संति माने है अस्ति स्त संति। मोदकानी में भी मोदका मोदके मोदकानी प्रथमा का बहुवचन, एतम एते एतानी, ये भी प्रथमा का बहुवचन। चंदन, तब चंदन कहता है तरही तो शीघ्रमेव पूजनम संपादय, तो जल्दी से पूजन भी अपना पूजन कर लो, संपादित कर लो, प्रसादम च देही, मुझे प्रसाद दे देना। ठीक, तो आप देखो जल्दी से पूजा कर लो और दे दो। तरही तो क्या हुआ, तो ही शीघ्रमेव, शीघ्रम जल्दी से, पूजनम माने पूजन को, संपादय माने संपादन कर लो, और प्रसादम और प्रसाद देही, ये हमारा देही बना हुआ है, कहाँ का, मध्यम पुरुष का क्रिया बना हुआ है। ठीक, कहाँ ये बनेगा हमारा लट लकार। ठीक, जल्दी से क्या करो, बोले पूजा करके मुझे दे दो। मल्लिका, मल्लिका कहती है भो अरे अरे अत्र यहाँ पूजनम माने पूजन न, न माने नहीं, भविष्यति माने होगी, यहाँ पूजन नहीं होगी, ध्यान रख लेना। अब देखें भो में संबोधन लगा हुआ है, अत्र माने अत्र अव्यय है, ना माने नहीं, भविष्यति भविष्यता भविष्यंति, तो लृट लकार लगा हुआ है। कौन सा लकार, लृट लकार, भविष्य काल की बात कर रहे हैं, इष्यति इष्यता इष्यंति, तो लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है, भविष्यति, यहाँ पूजा नहीं होगी। अहम माने मैं, स्वसखी भी अपनी सखियों के, सखियों के साथ, सह माने साथ, स्व माने कल, प्रातः माने सुबह, काशी विश्वनाथ मंदिरम, काशी विश्वनाथ मंदिरम गमिष्यामि माने जाऊंगी। क्या कह रही है, अहम माने मैं, स्वसखी माने अपनी स्वयं की सखियों के साथ, साथ में, स्व माने कल, प्रातः, कल प्रातः काशी विश्वनाथ के मंदिर जाऊंगी। यहां पूजा, यहां पूजा नहीं होगी और कल मैं कल अपनी सखियों के साथ में काशी विश्वनाथ मंदिर पूजा करने जाऊंगी। तो स्वसखी भी में तृतीया का बहुवचन लगा हुआ है, स्वसखी भी, रमा भी वैसे सखी भी, ठीक, नदी भी वैसे सखी भी, तृतीया का बहुवचन ध्यान रख लेना।
अहम माने मैं, अहम मतलब मैं, सह साकम समम सार्धम के योग में यहाँ तृतीय विभक्ति लगा हुआ है, सह के योग में तृतीय विभक्ति लगती है। स्व माने आने वाला कल और हेया माने बीता हुआ कल। काशी विश्वनाथ मंदिर हो गया। गमिष्यामि गमिष्यावह गमिष्यामः, तो ये भी हमारा उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष लगा हुआ है। और लिट लकार भविष्य काल, लिट लकार भविष्य काल का उत्तम पुरुष लगा है, एक वचन, उत्तम पुरुष एक वचन में, गमिष्यामि गमिष्यावह गमिष्यामः। ठीक, बाकी लकारों में गम धातु गच्छ के रूप में काम करती है, लेकिन लिट लकार में गम के रूप में ही काम करती है। तत्र माने वहां, बोले वहां जाऊंगी, तत्र माने वहां, गंगा स्नानम, गंगा का स्नान करूंगी, धर्म यात्रांचा और धर्म यात्रा वयम करिष्याम, और हम सब वहां क्या करेंगे, गंगा स्नान करेंगे, धर्म यात्रा करेंगे, हम सब वहां पर धर्म यात्रा के लिए करेंगे। करिष्यामा, ये उत्तम पुरुष लिट लकार ये भी लगा हुआ है, लिट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन, बहुवचन। धर्म यात्रांच, तो यहाँ धर्म यात्राम माँ हो जाएगा और चा हो जाएगा, माँ को अनुनासिक संधि में परिवर्तन हो जाएगा। ठीक, धर्म स्नानम, यहाँ गंगा स्नानम, तो गंगा स्नानम हो जाएगा। ठीक, आगे देख लेंगे, आगे देखें चंदना। अब चंदन क्या कहता है, सखी भी सह न मया सह विषादम नाट्यति। सखियों के साथ, सखी भी, सखी भी, सखियों के साथ, ना मया सह मेरे साथ नहीं। देखना विषादम नाटक कर रहा है, सखियों के साथ जा रही हो, मेरे साथ काहे को जाओगी, नाटक कर रही है। ठीक, नाटक करने लगा। अब क्या है देखो, सखी भी में तृतीया का बहुवचन, क्यों, सह सह के योग में तृतीया, लेकिन पूरे में देखें तो संबोधन लगा हुआ है। ना माने नहीं, मया अहम माम मया, तृतीया का एक वचन, ये भी तृतीया सह के योग में लगी हुई है। विषादम नाट्यति, ऐसा दुखित होकर के नाटक करता है और गुस्सा होने का, विषादम। ठीक, आगे देखें नाट्यति नाट्यतः नाट्यंती, ये ध्यान रख लेना, ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। मल्लिका क्या कहती है, आम, हाँ आम, हाँ चंपा, गौरी, माया, मोहिनी, कपिलादयः सर्वाः गच्छन्ति। क्या कह रहे हैं, आम माने हाँ मैं आपके साथ नहीं जाऊंगी, मैं आपके साथ नहीं जा रही हूं, सखियों के साथ जा रही हूं। और हाँ चंपा, गौरी, माया, मोहिनी, कपिल, कपिला आदि सभी जा रही हैं, गच्छन्ति माने जाती हैं।
अतः मया सह तव आगम आगमनस्य औचित्यम नास्ति। अतः परंतु, अतः मेरे साथ तो आपका जाना या तुम्हारा, तव माने तुम्हारा और गमनस्य माने जाने का उचित नहीं है, औचित्यम नास्ति उचित नहीं है। और वयम हम सप्ताह अंते, सप्ताह के अंत में प्रत्यागमिष्यामः, पूरे पूरे सप्ताह के अंत में ही वहां से लौट करके आएंगे। तावत माने तब तक, गृह व्यवस्थाम माने घर की व्यवस्था, धेनो माने गाय को, गाय का दुग्ध दोहन व्यवस्थांचा और गाय की दुग्ध दोहन व्यवस्था परिपालय माने देखना, आपको संभालना है और हम सप्ताह के अंत में आएंगे, मतलब सात दिन का टूर है इनका। ठीक, तो यहां से देखें, इसमें प्रथमा, इसमें प्रथमा, सब में प्रथमा लगी हुई है। कपिलादया आद्या सर्वा में प्रथमा का बहुवचन, गच्छन्ति में भी गच्छति गच्छतः गच्छन्ति, तो प्रथमा, ये भी हमारा प्रथम पुरुष लट लकार का बहुवचन लगा हुआ है। अतः मया, इसमें तृतीय विभक्ति लगी है सह के योग में। तव आगमनस्य, तव आगमनस्य में दीर्घ संधि हो गई है, वैसे पूरी षष्ठी विभक्ति लगी है इसमें, और यहाँ देखें तवागमनस्य, तो यहाँ दीर्घ संधि हो गई है। ठीक, औचित्यम नास्ति ना प्लस अस्ति, यहाँ दीर्घ संधि। अहम आवाम वयम, तो हम सब, यहाँ यहाँ अहम आवाम वयम, तो ये बहुवचन लगा है प्रथमा का। सप्ताह प्लस अंते सप्ताह अंते, सप्ताह प्लस अंते सप्ताहांते, ये दीर्घ संधि हो जाएगी, आ हो जाएगा। ठीक, प्रत्यागमिष्यामः, प्रति प्लस आगमिष्यामः, यण संधि, प्रति प्लस आगमिष्यामः, ठीक, प्रति प्लस आगमिष्यामः, प्रत्यागमिष्यामः, गमिष्यामः, दीर्घ संधि है, ई के स्थान पर या हो जाता। ठीक, लौट करके आऊंगी सप्ताह के अंत में। तावत माने तब तक, गृह व्यवस्था माने घर की व्यवस्था को, षष्ठी विभक्ति लगी है। ठीक, घर की व्यवस्था को नहीं, द्वितीय विभक्ति व्यवस्थाम, घर की व्यवस्था को, धेनो माने गाय की, गाय के दोहन व्यवस्थांचा, और गाय की दोहन व्यवस्था को परिपालन माने देखना। ठीक, चले आगे, इसका अर्थ देख लें जरा बेटा, इसके शब्दार्थ देखें पहले। शब्दार्थ में मोदकानी लड्डू, रचयंती माने बनाती हुई, मंद स्वरेण माने धीमी आवाज में, अनुभवनम माने अनुभव करते हुए, मनोभर माने मनमोहक, विलोक्य माने देख करके, देख करके, साक्रोधम माने क्रोध से, विरम माने रुको, स्पृश माने छुओ, माँ माने नहीं, हस्त निर्मितानि माने हाथ से बने हुए, जिह्वा लोलुपताम माने जीव का लालच, नियंत्रितुम नियंत्रयितुम नियंत्रण में रखने के लिए अक्षमा माने असमर्थ हूं। मुझे लड्डू बहुत पसंद है तुम्हारे हाथ के। सम्यक माने उचित, पूजा निमित्तानि माने पूजा के लिए, तरही माने तो, देही माने दो, धर्म यात्रांच और धार्मिक यात्रा भी है, विषादम माने दुख के साथ, औचित्य माने उपयुक्त, सप्ताह अंत माने सप्ताह के अंत में, ध्यानो माने गाय की, और दुग्ध दोहन व्यवस्थांच और दूध दूध दोहने की व्यवस्था, परिपालन माने पालन करो, देखना, ठीक है ना। बोले अब मैं जा रही हूँ सात दिन के टूर में, अब तुम घर की व्यवस्था को देखना, अपना खाने पीने का जुगाड़ करते रहना अच्छे से, ठीक है ना। अब देखें पहला दृश्य, पहले दृश्य का ये अर्थ देख लें आप। वैसे आपकी कहानी आपके दिमाग में सेट होती जाएगी कि क्या क्या यहाँ पर कहा गया है, बस आप लोगों को क्या करना, पढ़ते जाना। मल्लिका लड्डू बनाते हुए धीमे स्वर में शिव भगवान की स्तुति करती है, फिर लड्डू की सुगंध को अनुभव करता हुआ प्रसन्न मन वाला चंदन प्रवेश करता है। चंदन कहता, आहा सुगंध तो मनमोहक है, देख कर के अरे लड्डू बन रहे हैं, खुश होकर के तो स्वाद लेता हूँ, लड्डू लेना चाहता है। मल्लिका कहती है क्रोध से, रुको रुको, छुओ मत, ये लड्डू छू मत लेना। चंदन किस लिए गुस्सा करती हो? अरे तुम्हारे हाथ से बने हुए लड्डुओं को देखकर मेरी जीभ लालच से नियंत्रण करने में असमर्थ हो जाती है, क्या तुम यह नहीं जानती हो? जीभ से लड्डुओं की धार टपकती है जब तुम्हारे हाथ के लड्डू देख लेता हूं तो। ठीक, आगे देखें, आगे देखें, मल्लिका कह रही है, नाथ, अरे स्वामी जी सब कुछ जानती हूँ, अच्छी तरह जानती हूँ, परंतु ये लड्डू पूजा के लिए हैं। चंदन कहता है तो शीघ्र ही पूजा संपन्न करो और प्रसाद दो, लड्डू तो खाना ही है। फिर वो क्या कहती है मल्लिका, अरे यहाँ पूजा नहीं होगी महाराज, यहाँ नहीं होगी स्वामी, मैं अपनी सहेलियों के साथ काशी विश्वनाथ मंदिर की ओर जाऊंगी, वहां गंगा स्नान और धर्म यात्रा हम सब करेंगे, प्रातः काल उठ करके धर्म यात्रा करेंगे। चंदन कहता है सहेलियों के साथ, मेरे साथ नहीं जाओगी? चंदन कहता है मेरे साथ नहीं जाओगी सहेलियों के साथ, दुख का नाटक करता है, दुख का नाटक करता है, आप क्या करें, ऐसे बोलता होगा मेरे साथ काहे को जाओगी, हाँ सहेलियों के साथ ही जाओगी, ऐसे। ठीक, मल्लिका, हाँ चंपा, गौरी, माया, मोहिनी, कपिला आदि सभी जा रही हैं, अतः मेरे साथ तुम्हारा जाना ठीक नहीं है, उचित नहीं है, हम सप्ताह के अंत में लौटेंगी।
हम सब सप्ताह के अंत में लौटेंगी तो घर की व्यवस्था और गाय के दूध दुहने की व्यवस्था का पालन करना, अच्छे से देख रेख कर लेना। मैं पूरे सप्ताह भर के टूर के लिए जा रही हूँ। और बस लड्डू बना लिए हैं उन्होंने भगवान विश्वनाथ के लिए। द्वितीय दृश्य, दूसरा दृश्य यहाँ से प्रारंभ होता है। अब ध्यान देना, दूसरे दृश्य से क्या कथा चालू होती है, ध्यान देना, ठीक। चंदन कहता है, अस्तु गच्छ सखीवी स धर्म यात्रया आनंदिता च भव, अहम सर्वमपि प्रपालिष्यामि परिपालिष्यामि, शिवास्ते संतु पंथानम, शिवास्ते शिवास्ते संतु पंथानम। अस्तु बोले ठीक है, गच्छ माने जाओ, सखी भी सखियों के साथ, धर्म यात्रा या धर्म यात्रा के, धर्म यात्रा सखियों के साथ धर्म यात्रा और आनंद के साथ जाओ। अहम मन में सर्वमपि सब कुछ भी परिपालिष्यामि माने यहाँ पालन कर लूंगा। शिवास्ते माने भगवान, संतु माने पंथानम माने मार्ग, तुम्हारा मार्ग क्या हो, कल्याणकारी हो। शिवास्ते माने कल्याणकारी हो, तुम्हारा भगवान शिव के द्वारा भगवान तुम्हारा रास्ता कल्याणकारी करे। अस्तु यहाँ देखें गच्छ, गच्छ धातु बना, यहाँ गच्छ बना हुआ है तो जाओ, तो यहाँ लोट लकार आज्ञार्थक मध्यम पुरुष की क्रिया बनी हुई है। सखी भी में तृतीय विभक्ति, धर्म यात्रा, धर्म यात्रा या तृतीय विभक्ति लगी है धर्म यात्रा से, ठीक। आनंदित हो और चा माने और भाव ये भी हो, आनंदित हो तुम्हारी यात्रा। अहम माने मैं, परिपालिष्यामि यहाँ पर उत्तम पुरुष की क्रिया लगी हुई है और मैं सब कुछ कर लूंगा, ठीक। तो ये हमारी लिट लकार की क्रिया लगी है, उत्तम पुरुष एक पुरुष की एक, ठीक। शिवास्ते शिव प्लस आस्ते शिवास्ते, तो यहाँ दीर्घ संधि हो गई है। संतु पंथानम तुम्हारा मार्ग कल्याणकारी हो। तब चंदन कहता फिर से, मल्लिका तू धर्म यात्रा यही गता, मल्लिका तो मल्लिका तो धर्म यात्रा के लिए गई, तो चतुर्थी विभक्ति लगी है धर्म यात्रायै, ठीक। तो मल्लिका तो चतुर्थ कहाँ गई है, यात्रा, यात्रा की रमा रमाम रमया रमायई, यात्रा यात्राम यात्राया यात्रायै, चतुर्थी का एक वचन, तो और गता माने गई, तो मल्लिका तो अब कहाँ गई, धर्म यात्रा के लिए गई। अस्तु दुग्ध दोहनम, अब क्या है, बोले दूध दोहन कृत्वा माने करके, ततः स्व प्रातराशस्य प्रबंधम करिष्यामि, दुग्ध दोहन करने के बाद क्या है, बोले प्रातः काल की कुछ भोजन की व्यवस्था कर ली जाए, नाश्ता आदि की व्यवस्था कर ली जाए, करेंगे, ठीक। स्त्री वेशम, अब प्रातः काल जैसे ही उसने देखा कि दुग्ध दोहन करने के बाद बोले कुछ प्रातः काल की क्या कर ली जाए, नाश्ता की जुगाड़ कर ली जाए तो प्रबंध, प्रबंध माने व्यवस्था करना, करिष्यामि करिष्यामा करिष्यामा उत्तम पुरुष की करेंगे, बोले कुछ व्यवस्था करेंगे। तो स्त्री वेशम, नारी का रूप धारण किया, स्त्री का वेश धारण कर लिया। अब क्या है, स्त्री का वेश धारण क्या, साड़ी आड़ी पहन के बैठ गए होंगे चूल्हे के पास, तो स्त्री का वेश धारण कृत्वा धृत्वा माना धारण किया, और दुग्ध पात्र हस्तम, और हाथ में दूध दुहने का पात्र ले लिया। दुग्ध पात्र हस्तम, हाथ में हाथ में क्या है, दूध का पात्र। नंदिन्या समीपम गच्छति, अब नंदिनी के पास पहुंचे साड़ी पहन के, साड़ी पहन के, नंदिनी क्या है, गाय का नाम है नंदिन्या, ठीक। तो नंदिनी के समीपम माने समीप में, गच्छति माने पहुंचे, ठीक। अब यहाँ देखना एक मिनट, तो यहाँ मल्लिका तु धर्म यात्री चतुर्थी का एक वचन, और दुग्ध दोहनम कृत्वा में क्री धातु है त्वा प्रत्यय, स्वप्रातरस्य में षष्ठी का एक वचन, करिष्यामि में भविष्यकाल, लिट लकार, स्त्री वेशम में स्त्री के वेश को धारण करके, धृत्वा में धृ धातु त्वा प्रत्यय, दुग्ध पात्र हस्ता में प्रथमा, नंदिन्या तो नंदिनी के समीप, तो ये षष्ठी का एक वचन, गच्छति गच्छता गच्छन्ति, ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन बना हुआ है। उमा, अब इतने में उमा आ जाती है। उमा कौन है अभी पता चलेगा, ठीक। उमा आई, मातुलानी मातुलानी, मामी मामी। अब इससे स्पष्ट हो गया है कि उमा कौन है, इसकी भांजी है। किसकी? चंदन की और मल्लिका की भांजी है। तो मातुलानी मातुलानी, अब उसको क्या पता है कि मामी तो चली गई है काशी विश्वनाथ, लेकिन यहाँ स्त्री का वेश धारण किए है ना गाय के पास। कौन पहुंचा था? चंदन। उसने साड़ी आड़ी पहन के और दूध का पात्र लिया, दो, दो, दो हाथ में दोहन लिए हुए गाय का दूध दोहने के लिए गया। तो बोले मातुलानी मातुलानी, मामी मामी। चंदन कहता है उमे, उमे संबोधन का एक वचन लगा हुआ है तो उमे आ जाएगा, उमा का उमे, जैसे रमा का रमे आता है वैसे उमे संबोधन का एक वचन। अहम तु मातुलाह, मैं तो मामा हूं। अरे तुम साड़ी पहने हो तो मामी सबको ही समझेगा, लेकिन वो कहा अहम तु मातुला, मैं तो मामा हूं। तव मातुलानी तो गंगा स्नानार्थम काशी गता अस्मि, काशीम गता अस्ति। और मैं तो, और तुम्हारी मामी तो गंगा स्नान के लिए काशी गई हुई है, काशी गई है। कथा है, कहो किम ते प्रियम करवाणी, तुम्हारा क्या स्वागत किया जाए, क्या किया जाए तुम्हारे लिए प्रियम करवाणी। ठीक, संबोधन लगा अहम का प्रथमा का एक वचन, तू माने तो, मातुला माने मा, मामा, तो माने तुम्हारी, मातुलानी माने मामी, तू माने तो, गंगा स्नानार्थम गंगा स्नान के लिए, काशी में द्वितीय विभक्ति, गता गई, अस्ति माने है, कथा है संबोधन, बोलो, किम माने क्या, ते बहुवचन प्रिय है, वे बताओ तुम्हारे लिए क्या किया जाए, करवाणी प्रियम, बताओ प्रिय तुम्हारे लिए क्या किया जाए, क्या करवाया जाए, खाया पिलाया जाए, बताओ क्या कारण है। ठीक, उमा कहती है मातुल, मातुल माने मामा, पितामह कथयति, दादाजी ने कहा। पितामह कौन? दादाजी। दादाजी ने कहा है मासांतरम महीने के अंत में, अस्मद माने हमारे, गृह माने गृह में घर में, महोत्सवाह माने एक उत्सव है, भविष्यति माने होगा, ठीक। मातुला मामा, मामा दादाजी ने कहा है कि महीने के अंत में, महीने के लास्ट में घर, हमारे घर में एक महोत्सव है, एक कार्यक्रम है। तत्र त्रिंशद शेटकम इदम दुग्धम अपेक्षते, अर्थात तीस लीटर दूध की आवश्यकता इच्छा है, तीस लीटर दूध की जरूरत पड़ेगी। अपेक्षते माने चाहते हैं। ऐसा व्यवस्था भवद भी करनिया, यह व्यवस्था आपको ही करना है, यह आप, यह व्यवस्था आपको ही करना है, या आपको ही करना चाहिए, ठीक। तो मातुला माने मामा, संबोधन लगा, पितामह माने दादा, कथयति कथयता कथयन्ति लटलकार कर्मवाचक की क्रिया है। मासांतरे मास प्लस अनंतरम, तो मासांतरम दीर्घ संधि, अस्मद के रूप, अस्मद माने अहम हमारे, ठीक, और गृह में सप्तमी का एक वचन, महोत्सव में प्रथमा का, भविष्यति में लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप, तत्र माने वहां, वहां पर त्रिंशत माने तीस, सेटकम इदम माने लीटर, दुग्धम माने दूध, अपेक्षते माने चाहते हैं, भवद भी माने यह, यह ऐसा माने यह, और व्यवस्था माने व्यवस्था, भवद भी माने आपकी, करनी है माने आपको करनी है, यह व्यवस्था आपके द्वारा ही करनी है। और तृतीया का बहु, या तृतीया का बहुवचन लगा है इसलिए आपके द्वारा ही करनी है, ठीक। चंदन कहते हैं, अब चंदन क्या कह रहा, प्रसन्न मनसा, प्रसन्न मन से, तृतीया का एक वचन, तृतीया का एक वचन लगा है और प्रसन्न मन से चंदन कहता है त्रिंशता सेटकम सेटक सेटक परिमितम दुग्धम शोभनम, अरे प्रसन्न मन से तीस लीटर दूध, प्रसन्न मन से दुग्ध व्यवस्था भविष्यति, जाओ दूध हो, दूध की व्यवस्था हो जाएगी। एव इति पितामह प्रति त्वया वक्तव्यम, जाओ अपने दादाजी से ये तुम तुम्हारे द्वारा कह दिया जाए, तुम तुम अपने दादाजी से कह देना कि दूध की व्यवस्था हो जाएगी। बस तीस लीटर दूध दुग्धम इदम शोभनम दुग्ध व्यवस्था भविष्यति यो इति पितामह प्रति, तुम्हारे द्वारा यह कह देना, जाओ। उमा कहती है धन्यवाद मातुला, धन्यवाद मामा जी, धन्यवाद मामा जी, जैसे अपने शिवराज मम्मा दे रहे हैं सुट के, यहाँ भी मातुल मामा जी ने कह दिया धन्यवाद मातुला याम अधुना शाह निर्गता, और धन्यवाद दे करके उसी समय वह वहां से निर्गता माने चली गई।
निकल गई। वहीं से सा माना हुआ है, ये सा स्त्रीवाची शब्द है क्योंकि उमा स्त्रीवाची है, ठीक। वह वहां से निकल गई। याम्य अधुना इतना कह करके उसी समय, अधुना माने उसी समय वहां से निकल गई, ठीक। भविष्यति में लट लकार भविष्य काल है। पितामह प्रति माना और, अपने पितामह को मेरी ओर से तुम्हारी तुम्हारे तुम्हारे द्वारा वक्तव्य माना कह देना, ठीक। मातुल संबोधन लगा हुआ है, ध्यान रखना। अधुना माने इसी समय, सा निर्गता माना वो चली गई, उमा वहां से चली गई। शब्दार्थ देखें जरा, शब्दार्थ में पंथाना माने मार्ग, रास्ते में, स्वप्रातरस्य माने अपने सुबह के नाश्ते का, धृत्वा माने धारण करके, मातुलानी माने मामी और मातुला माने मामा, कथा है माने कहो, कथा है मतलब कहो, करवाणी माने करूं, करवाणी का मतलब करूं, पितामह माने दादाजी से, मासांतरम माने महीने के बाद, त्रिशिता माने तीस, सेटकम इदम माने लीटर मात्र, शोभनम बहुत अच्छा, वक्तव्यम कहना चाहिए, याम्य अधुना माने अब जाती हूं, निर्गता माने निकल गई, उसी समय वो वहां से क्या हो गई, निकल गई। दूसरे दृश्य का सरल भावार्थ देखें जरा। चंदन कहता है ठीक है जाओ। दूसरे दृश्य में उन्होंने किसको बोला है, ये ये किससे, मल्लिका से। ठीक है जाओ और सहेलियों के साथ धार्मिक यात्रा से आनंदित हो जाओ, मैं सबकी देखभाल करूंगा, तुम्हारी यात्रा कल्याणकारी हो, तुम्हारा मार्ग कल्याणकारी हो। चंदन कहता है मल्लिका तो मल्लिका तो धार्मिक यात्रा के लिए गई, ठीक है, दूध दोहकर दूध दोहकर फिर अपने सुबह के नाश्ते का प्रबंध करूंगा। स्त्री का वेश धारण करके दूध का बर्तन हाथ में लिए नंदिनी के समीप जाता है। कहाँ पहुंचता है? नंदिनी के समीप पहुंचता है और नंदिनी से अब वहां पर क्या होगा, उमा आती है, मामा मामी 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 मामी। चंदन कहता है हे उमा, अरे उमा मैं तो मामा हूं, तुम्हारी मामी तो गंगा स्नान के लिए काशी गई है, कहो तुम्हारा क्या प्रिय करूं। उमा कहती है हे मामा, दादाजी कहते हैं एक महीने के बाद हमारे घर में महोत्सव होगा, वहां तीस लीटर दूध की अपेक्षा है, यह व्यवस्था आपके द्वारा करनी चाहिए, आपके द्वारा यह व्यवस्था करनी चाहिए। चंदन कहता है प्रसन्न मन से, मात्र तीस लीटर दूध, बहुत अच्छा, दूध की व्यवस्था होगी ही होगी ही, ऐसा दादाजी को तुम्हारे द्वारा कहना चाहिए, जाओ तुम कह देना, दूध की व्यवस्था हो जाएगी। उमा कहती है धन्यवाद मामा जी, अब जाती हूँ। वह निकल जाती है, वह वहां से क्या करती है, निकल जाती है, वह वहां से निकल जाती है।
तीसरा दृश्य यहां से चालू हो जाता है। अब तीसरे दृश्य में क्या है जरा देखें। अब यहां से चंदन कहता है, चंदन प्रसन्न मन से, प्रसन्नो भूत्वा, प्रसन्न होकर के अंगुलीषु गणयन, उंगलियों को गिनता है, उंगलियों के द्वारा गिनता है। अहो कहो, त्रिंशत सेटकम दुग्धम, तीस लीटर दूध, वाह, अनेन तु बहुधनम लप्स्यते, लप्स्यसि, लपस्य, इसके द्वारा तो बहुत सारा धन प्राप्त हो जाएगा, प्राप्त होगा। नंदिनी दृष्टवा, नंदिनी की ओर देखता है, देख करके भो नंदिनी, अरे नंदिनी, तब कृपया तू अहम धनिका भविष्यामि, तुम्हारी कृपा हुई तो मैं बहुत धनवान हो जाऊंगा। प्रसन्न सह धनो बहु सेवाम करोति, और प्रसन्न मन से गाय की बहुत सेवा करता है, प्रसन्न मन से गाय की सेवा करता है। देखें प्रसन्न प्रथमा का एक यहाँ यहाँ विसर्ग संधि होनी चाहिए, ठीक, लेकिन पीछे भाव होने की वजह से वो विसर्ग के स्थान पर उ हो गया, उत्त संधि हो गई, ठीक, तो वो हो जाएगा। तो भूत्वा में त्वा प्रत्यय भूधातु, प्रसन्न होकर के अंगुलीषु सप्तमी का एक बहुवचन लगा हुआ है, अंगुली से अंगुलियों की गणयन माने गिनता है, तो सत्री प्रत्यय लिखा है यहाँ, ठीक, सत्री प्रत्यय अहो माने कहा, त्रिंशत माने तीस, सेटकम माने लीटर, दुग्धम माने दूध, अनेन में तृतीय व्यक्ति, तू माने तो, बहुधनम माने बहुत बहुत सारा धन, लप्स्यति माने प्राप्त होगा। नंदिनी दृष्टवा, नंदिनी को देख करके दृश्य धातु है त्वा प्रत्यय, नंदिनी को देखकर द्वितीय विभक्ति नंदिनी, नंदिनी नंदिनी नंदिन्या नंदिन्यै, वो संबोधन, अरे नंदिनी। तो षष्ठी का एक वचन, कृपया तो, तू माने तो, अहम माने मैं, धनिका माने धनिक धनवान, भविष्यामि माने हो जाऊंगा, भविष्यामि भविष्यावह भविष्यामः, तो ये हमारा लिट लकार भविष्य काल लगा हुआ है। प्रसन्ना माने प्रसन्न, शाह माने वह, धैनो षष्ठी व्यक्ति का एक वचन, सेवाम करोति, धैनु की सेवा, सेवा को करता है, बहुत सेवा को करता है, ठीक। चंदन, चंदन कहता है चिंतयति, चिंता, अब चंदन फिर से सोच रहा है और चिंता कर रहा है, चिंतयति। मासांते माने महीने के अंत में, एव माने अंत में ही, दुग्धस्य माने दूध, आवश्यकता भवती, महीने के अंत में दूध की आवश्यकता होती होगी, ठीक होती है। यदि प्रतिदिनम दोहनम करोमि तर्हि दुग्धम सुरक्षितम न तिष्ठति, बोले सबको महीने की अंत में ही दूध की जरूरत होती है, तो यदि प्रतिदिनम दोहनम करोमि, अगर प्रतिदिन दोहन इकट्ठा दूध एक साथ करते हैं तो दूध हम सुरक्षितम न तिष्ठति, दूध सुरक्षित नहीं रह सकता है, फट सकता है, फट जाएगा। इदानीम किम करनामि, इसके लिए क्या करना चाहिए? बोले भवतु नाम मासांते यो संपूर्णतया दुग्ध दोहनम करोमि, बोले महीने के अंत में ही क्यों ना हम इकट्ठा दूध दोहन कर लें, महीने के अंत में संपूर्णतया माने पूर्ण रूप से दुग्ध, पूर्ण रूप से दुग्ध दोहनम करोमि, मतलब अच्छे से मैं संपूर्ण रूप से दूध का दोहन करूंगा महीने के अंत में।
ऐसा मन में विचार किया उसने। चिंतयति चिंतयतः चिंतयन्ति, तो ये लट लकार प्रथम पुरुष कर्मवाच की क्रिया है एक वचन की, मासांते महीने के अंत में, और दुग्धस्य में सप्तमी का एक वचन, आवश्यकता भवति भवति भवतः भवन्ति, यदि माने प्रतिदिनम दोहनम करोमि करोमि, यह हमारा करोमि, दुग्धम दुग्धम तरही माने तो ही, दुग्धम माने दूध को, सुरक्षितम दूध सुरक्षितम माने सुरक्षित नहीं, तिष्ठति तिष्ठतः तिष्ठन्ति, इदानीम माने इसी समय, इस समय किम करवाणी, इस समय क्या करेंगे, भवतु भवतः भवतु भवताम भवन्तु, ठीक। तो तूतावंतु मासांते में दीर्घ संधि है, संपूर्णतया में तृतीया का एक वचन, दुग्ध दोहनम करोमि, दूध के दोहन को करूंगा, करूंगा, दूध के दोहन को करूंगा, ठीक। अब वो कह रहा है कि प्रतिदिन दो दूध दोहन करने से अच्छा है कि महीने के अंत में इकट्ठा दूध दोहन करो। एवं क्रमेण सप्त दिनम सप्त दिनानि व्यतीतानि, यही क्रम उसका चलता रहा और उसने दूध दोहन बंद कर दिया और सात दिन बीत गए। सप्ताहांते मल्लिका प्रत्यागच्छति, सप्ताह के अंत में क्या है, ये मल्लिका लौट करके आती है। एवं क्रमेण में तृतीय व्यक्ति इसमें लगी। सप्त दिनानी में प्रथमा का बहुवचन, व्यतीतानि में भी हमारा प्रथमा का बहुवचन, सप्ताह प्लस अंत्य सप्ताहांते दीर्घ संधि और बहुवचनांत भी है। मल्लिका में प्रथमा प्रत्यागच्छति, प्रति प्लस आगच्छति लौट करके आती है। सप्ताह के अंत में मल्लिका लौट करके आती है, आती है। मल्लिका कहती है, मल्लिका वहां से आती है और प्रवेश माने प्रवेश करती है। स्वामिन स्वामी प्रत्यागता अहम, मैं लौट करके आ गई हूं। आस्वादय प्रसादम, आओ प्रसाद का स्वाद ले लो। चंदलोपा चंदन लोपा चंदन लोपा मोदकानी खादती वदती चा, और चंदन लालच से लालच से पूर्ण क्या करता है, लड्डुओं को खाते हुए और बोलता है, बोलता है चंदन क्या बोलता है, देखें, बोलता है मल्लिके, अरे मल्लिके तव यात्रा तो सम्यक सफला जाता, तुम्हारी यात्रा तो सम, सम, सही रूप से सफल हो गई है। काशी विश्वनाथ से कृपा प्रियम निवेदयामि, काशी विश्वनाथ की कृपा से, काशी विश्वनाथ की कृपा प्रियम निवेदयामि, प्रिय रूप से तुम्हारी निवेदन सुनी है उन्होंने। मल्लिका आश्चर्य, आश्चर्य के साथ, एवं एवं और धर्म यात्रा, धर्म यात्रा अतिरिक्तम प्रियतरम किम, धर्म यात्रा के अतिरिक्त और क्या हुआ, और क्या, और क्या अच्छा हुआ है, ठीक। तो यहां से देखेंगे अभी स्वामिन संबोधन लगा, प्रत्यागता प्रतिधनागता, यहाँ यण संधि हो गई। आस्वादय आस्वाद स्वादय हो गया, प्रसादम चंदन लोमोदकानी में प्रथमा का बहुवचन, खादति खादता खादयंती खादंती, तो यहाँ प्रथमा का एक वचन, वदति वदता वदंती, यहाँ पर भी प्रथमा का एक वचन है, लटलकार प्रथम पुरुष एक वचन, चंदन मल्लिके में संबोधन, तव में षष्ठी विभक्ति, सम्यक माने ठीक प्रकार से, सफला माने सफल, जाता माने हो गई है। काशी विश्वनाथस्य में षष्ठी का एक वचन लगा।
षष्ठी विभक्ति का एक वचन, कृपया प्रियम निवेदयामि, कृपया प्रदीप निवेदयामि में ये हमारा उत्तम पुरुष की क्रिया लगी है। मल्लिका साश्चर्य, आश्चर्य के साथ, तो यहाँ अव्ययीभाव समास है। और धर्म यात्रा के अतिरिक्त प्रियतरम क्या हुआ है, ये मल्लिका पूछती है। शब्दार्थ देखें, शब्दार्थ में उन्होंने क्या कहा है, अंगुलीषु, अंगुलीषु माने अंगुलियों के द्वारा, उंगलियों के द्वारा, गणयन माने गिनते हुए, पयांसी माने दूध को, लप्स्य माने प्राप्त करूंगा, मासांते माने महीने के अंत में, इदानीम माने अब, इदानीम का मतलब अब, संपूर्णतया माने पूरी तरह से, एवं माने इस प्रकार, प्रत्यागच्छति माने लौटती है, प्रविश्य माने प्रवेश करके, प्रत्यागत माने लौट गई, लौट आई, आस्वादय माने स्वाद लो, सा आश्चर्य माने हैरानी से, सा आश्चर्यम माने हैरानी से। तीसरा दृश्य उन्होंने देखा और तीसरे दृश्य में क्या करते हैं, चंदन कहता है प्रसन्न होकर के उंगलियों पर गिन करके, आहा तीस लीटर दूध है, इससे तो बहुत सारा धन प्राप्त होगा। नंदिनी को देख करके, हे नंदिनी तुम्हारी कृपा से मैं धनी हो जाऊंगा, तुम्हारी कृपा से मैं धनी हो जाऊंगा। प्रसन्न वह गाय की बहुत सेवा करता है, प्रसन्न होकर के वह गाय की बहुत सेवा करता है। और चंदन कहता है, सोचता है महीने के अंत में ही दूध नहीं, दूध की आवश्यकता होती है, महीने के अंत में ही गाय के दूध की आवश्यकता होती है। यदि प्रतिदिन दोहन करता हूं तो दूध सुरक्षित नहीं रहता, अब क्या करूं, जो भी हो महीने के अंत में ही पूरी तरह दूध का दोहन करता हूं। अब अब नहीं करूंगा, अब प्रतिदिन, अब महीने के अंत में ही गाय का दोहन करूंगा। इस प्रकार क्रम से सात दिन बीत जाते हैं। इस प्रकार से धीरे धीरे उसने गाय का दो, दूध दोहन बंद कर दिया और सात दिन बीत गए और सप्ताह के अंत में मल्लिका लौटती है। सप्ताह के अंत में मल्लिका लौटती है। मल्लिका कहती है प्रवेश करके, हे स्वामी मैं लौट आई, प्रसाद का स्वाद लो। चंदन लड्डू खाता है और बोलता है, चंदन हे मल्लिका तुम्हारी यात्रा तो भली प्रकार सफल हुई है, काशी विश्वनाथ की कृपा से बताता हूँ। मल्लिका आश्चर्य से, ऐसा धार्मिक यात्रा अतिरिक्त प्रियतर क्या हुआ है, बताए प्रियतर, ये धार्मिक यात्रा के अलावा और क्या क्या हुआ है, और क्या है। चंदन कहता है, चंदन कहता है ग्राम प्रमुखस्य गृहे मासान्ते महोत्सवः भविष्यति, तत्र त्रिंशत् सेटकमिदं दुग्धम अस्माभिः दातव्यम अस्ति। मल्लिका कहती है किंतु एतान मात्रम दुग्धम कुतः प्रास्यामः। चंदन कहता विचारय मल्लिके प्रतिदिन दोहनं कृत्वा दुग्धम स्थापयामः चेत तर्हि सुरक्षितं न तिष्ठति, अत एव दुग्ध दोहनं न क्रियते, उत्सव दिने एव समग्रम दुग्धम धोक्ष्यावः। यहां से देखें, उन्होंने क्या कहा? चंदन कहता है कि ग्राम प्रमुख के गृह माने घर में, घर पर, मासांते माने महीने के अंत में महोत्सवा भविष्यति, एक उत्सव होना होगा। तत्र त्रिंशत, उन्हें तीस सेटकम इदम माने तीस लीटर दुग्धम आसमा भी माने तीस लीटर दूध उनको जरूरत है, तीस लीटर दूध की आवश्यकता है। दातव्यम माने देने के लिए मैंने कहा है। मल्लिका कहती है किंतु एतावन मात्रम दुग्धम कुता प्राप्स्यामः, लेकिन तुम इतनी अधिक मात्रा में दुग्ध दूध कहाँ से प्राप्त करोगे? चंदन कहता है विचार है, विचार करो मल्लिके, प्रतिदिनम दोहनम कृत्वा, रोज रोज दूध दोह करके हम दुग्धम स्थापयामा, स्थापित नहीं कर पाते हैं। चेत तत्सुरक्षितम न तिष्ठति, वह हमारा सुरक्षित नहीं रह सकता है। अतएव दुग्ध दोहनम न क्रियते, अब हम दूध का दोहन नहीं करेंगे। उत्सव दिने, उत्सव दिने एवं समग्रम दुग्धम धोक्षावा, उत्सव के दिन ही हम इकट्ठा दूध क्या करेंगे, दोहन करेंगे तो इकट्ठा तीस लीटर दूध निकलेगा। देखें ग्राम प्रमुख में षष्ठी का एक वचन, गृह में सप्तमी का एक वचन लगा हुआ है, महोत्सवा में प्रथमा भविष्यति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन लगा है। तत्र त्रिंशत में तीस तीस लीटर, तत्र वहां तीस लीटर, सेठ का मेदा माना लीटर, दुग्धम माना दूध, अस्माभि में तृतीया का बहुवचन, दातव्यम में दा धातु तव्यत प्रत्यय लगा हुआ अस्ति माने है। मल्लिका किंतु एतान मात्रम दुग्धम कुतः प्राप्स्यामः प्राप्स्यामः। विचार चंदन कहता है विचार मल्लिके प्रतिदिनम दोहनम कृत्वा दुग्धम स्थापयामः। विचार मल्लिके में संबोधन यहाँ लगा हुआ है और दोहनम कृत्वा में क्री धातु त्वा प्रत्यय, स्थापयामः में देखें आमी आवह आमा, यहाँ लिट लकार लगा हुआ है, लिट लकार, लिट लकार क्या लगा है, लिट लकार प्रथम उत्तम पुरुष बहुवचन, तिष्ठति तिष्ठता तिष्ठन्ति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। इसके बाद धोक्ष्यावह, यहाँ पर हमारा द्विवचन लगा हुआ है उत्तम पुरुष का, ठीक। क्रियते क्रियते क्रियन्ते भी लगा हुआ है। मल्लिका कहती है स्वामिन, स्वामिन त्वम तो चतुरः चतुरतमः अत्युत्तम विचार है, अधुना दुग्ध दोहनम विहाय केवलम नंदिन्या सेवाम च करिष्यावः अनेन अधिकाधिकम दुग्धम मासांते प्राप्स्यामः। ये तो और बड़ी वाली हो गई है, ये उनके चलो पति तो मूर्ख थे लेकिन पत्नी कुछ समझदार हो जाती, लेकिन ये उनसे बड़ी वाली मूर्ख हो गई है। और क्या कहने लगी देखिए कि स्वामी, हाँ मालिक, हाँ स्वामी, तुम तो चतुरतमा बहुत चतुर हो, अति उत्तम अति उत्तम बहुत अच्छा विचार है आपका। अधुना इस समय से दुग्ध दोहनम विहाय, और दुग्ध दोहन को छोड़ करके केवलम नंदिन्या सेवा, केवल नंदिनी की सेवा को करते हैं, करिष्यावा दोनों लोग करते हैं। और अनेन माने इसके बाद अधिकाधिकम बहुत सारा दुग्धम माने दूध को मासांते माने महीने के अंत में प्राप्त माने प्राप्त करेंगे। और बड़ी वाली है, और बड़ी वाली, ठीक है, यहाँ संबोधन लगा हुआ है।
अधुना माने इसी समय विहाय में बी धातु बी उपसर्ग है या ह्री धातु है, छोड़ करके त्यागना सेवा में द्वितीय विभक्ति लगी, करिष्यावा में उत्तम पुरुष की हमारी क्रिया लगी है द्विवचन की, अनयन में तृतीय विभक्ति, अधिकाधिकम में दीर्घ संधि लगी है, मासांते में दीर्घ संधि, प्राप श्यावा आप धातु प्रा उपसर्ग और उत्तम पुरुष में हमारा लगा हुआ है और लिट लकार उत्तम पुरुष द्विवचन का रूप है। ठीक, फिर इसके बाद दो एव धेनो सेवायाम नितरौ भवता अस्मिन् क्रमे घासादिकम गुणादिकम च भोजयत कदाचित विषाणयोः तैलम लेपयत तिलकम धारयत रात्रौ नीराजनेनापि तोषयत। देखिए दोनों दो एव दोनों ही धेनु की सेवा में निरंतर लग गए। ठीक, और अस्मिन क्रमे यह क्रम, इस क्रम से घासादिकम गुणादिकम और उनको घास आदि गुड़ आदि खिला करके भोजन में देते थे। कदाचित विषाणयों और कभी कभी तेलों में तैलम लेपयत माना तेल को लगाते हैं उनके सींगों में, तिलकम धार्य तिलक भी लगाते हैं नंदिनी को, रात रात में भी नीराजनम जल आदि उसको पिलाते हैं, उसमें भी उनको परेशानी नहीं होती है। और बस चंदना मल्लिके आगच्छ, चंदन मल्लिके, अरे मल्लिके आगच्छ माने आओ, कुंभकारम प्रति चलावह दुग्धार्थम पात्र प्रबंधो अपि करणीयः द्वौ एव निर्गता। और चंदन कहता है अरे मल्लिका और चलते हैं, आगच्छ माने आओ, कुम्हार के यहाँ से क्या करेंगे, प्रति चलावाह माने चलते हैं, दुग्धार्थम माने दूध के पात्र के प्रबंध के लिए, क्योंकि तीस लीटर दूध कहाँ रखेंगे, करणीय माने करना है चाहिए, दो एव निर्गता दोनों वहां से जाते हैं, दोनों वहां से जाते हैं। यहां देख लेंगे, यहाँ यहाँ हमारी अयादि संधि है, दो प्लस एव द्वयेव, दोनों में षष्ठी विभक्ति, सेवायाम में सप्तमी विभक्ति है, नितरौ में द्विवचन लगा हुआ है। ठीक, क्रमे माने क्रम से घासादिकम गुणादिकम चा देने लगे, भोजयत भोजयतः विषाणयो, यहाँ षष्ठी का द्विवचन लगा हुआ है, तैलम तेल लेप्यत माने लगाती है, धार्यतः धार्यति धार्यतः धार्यंती, तो यहाँ भी द्विवचन लगा हुआ है, और लट लकार का। रात्रौ में हमारा द्विवचन लगा हुआ है, रात्रि में दिन और रात, अब क्या है, अब कुछ भी उसकी सेवा में नहीं छोड़ते हैं, दिन रात सेवा कर रहे हैं। चंदन कहता है, और यहाँ मल्लिके में संबोधन, आगच्छ में यहाँ पर भी हमारा आओ, ठीक, कुंभकार ये आगच्छ आपका लोट लकार का लगा हुआ है। चलावह ये हमारा उत्तम पुरुष का, उत्तम पुरुष आमी आवह आमह, तो द्विवचन का लगा, दोनों लोग जाते हैं। दुग्धार्थम दीर्घ संधि, पात्र प्रबंधोपि, तो यहाँ पर भी प्रबंधा प्लस अपि, तो यहाँ विसर्ग संधि, करणीय में अनियर प्रत्यय लगा हुआ है, करणीय, दो एव निर्गतौ, दोनों वहां से जाते हैं। ठीक, दोनों वहां से क्या होते हैं, जाते हैं।
देखें इसमें शब्दार्थ दातव्यम देने योग्य, एतावत, एतावत इतना, प्राप्स्यामः माने प्राप्त करेंगे, विचार माने विचार करो, चेत यदि समग्र माने संपूर्ण, विचार करो, बोले विचार करो, हाँ विचार करो एक साथ कि अगर दूध को एक साथ धोक्षावा माने दोहने के दोहेंगे, अति उत्तम, बहुत उत्तम, बहुत अच्छे विचार, बोले छोड़ करके विहाय छोड़ करके दो हुए दोनों ही निर्तौ माने दोनों जुटे हुए हैं, भोजियत माने दोनों खिलाते हैं, विषाणियों माने दोनों सींगों में, नीराजने नापि माने कष्ट रहित भी, बिल्कुल भी उनको अब कोई कष्ट नहीं है। दिन और रात लग गए हैं नंदिनी की सेवा में। आगच्छ माने आओ, कुंभकारा माने कुम्हार, निर्गता माने दोनों निकल जाते हैं, दोनों वहां से कुम्हार के पास निकल जाते हैं। अर्थ देखेंगे, चंदन क्या कहता है, ग्राम प्रमुख के घर में महीने के अंत में महोत्सव होगा, वहां 30 लीटर दूध हमारे द्वारा देने योग्य है। मल्लिका कहती है किंतु इतना सारा दूध हम कहां से प्राप्त करेंगे। चंदन कहता है मल्लिके सोचो, यदि प्रतिदिन दुग्ध दुह करके हम रखते हैं तो सुरक्षित नहीं रहता, इसलिए दूध दोहन ना किया जाए, उत्सव के दिन ही सारा दूध दुह लेंगे, दुह देंगे, इकट्ठा दुह देंगे। मल्लिका कहती है कि हे स्वामी तुम तो बहुत चतुर हो, बहुत ही उत्तम विचार। अब दूध का दोहना छोड़ करके केवल नंदिनी की सेवा ही हम दोनों करेंगे, इससे महीने के अंत में अधिक से अधिक दूध प्राप्त कर लेंगे। फिर क्या, दोनों ही गाय की सेवा में संलग्न हो जाते हैं। इसी क्रम में घास आदि और गुड़ आदि को खिलाते हैं। कभी दोनों सींगों में तेल का लेप करते हैं, लगाते हैं, तिलक लगाते हैं। रात्रि में भी कष्ट रहित संतुष्ट रहते हैं, कोई कष्ट नहीं उनको, और बढ़िया से गाय की सेवा में लगे हुए हैं। चंदन कहता है, हे मल्लिके आओ कुम्हार के पास चलते हैं, दूध के लिए पात्र का प्रबंध भी तो करना चाहिए। दोनों ही वहां से निकल पड़ते हैं, वहां से दोनों निकल पड़ते हैं। अब गाय की क्या है व्यवस्था करना है ना दूध की। अब 30 लीटर दूध मिलेगा तो कहां से होगा, कहां से व्यवस्था होगी, इसीलिए 30 लीटर दूध को देने के लिए वहां से क्या करते हैं, वो निकल पड़ते हैं और कुम्हार के पास पहुंचते हैं। अब ये पूरा वर्णन हमारा चतुर्थ दृश्य, चौथे दृश्य में क्या बताते हैं दोनों देखिएगा। देखें चौथे जैसे ही वो अपने वहां से अब कुम्हार के यहां पहुंचता है, कुम्हार के यहां दोनों निकल पड़ते हैं। कौन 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 निकल पड़ते हैं? पति और पत्नी दोनों। चंदन और अपनी पत्नी के साथ को लेकर के दूध की व्यवस्था करना है। महीने के अंत में 30 लीटर दूध एक साथ उनको देने जाना है। क्यों? ग्राम प्रमुख के यहाँ। अब देखना यहाँ उनकी बेवकूफी देखो, गाय को एक महीने से नहीं लगा रहे हैं, कितनी पीड़ा उसको हो रही होगी, इस बात को वो नहीं जानते। वो अपने स्वार्थ को जान रहे हैं, अपने स्वार्थ में निहित हैं, स्वार्थ के बारे में सोच रहे हैं। तो कुंभकारा, अब कुंभकार के पास जैसे ही वहां पर चौथा दृश्य हमारा चल रहा है, ध्यान रखना। उन्होंने कहा घट रचनायाम लीनः लीनः गायति, अर्थात घट माने घड़ा, घट मतलब क्या होता है बेटा? घड़ा, और रचनायाम माने घट रचना में, घड़ा बनाने में, लीनः माने लीन और गायती माने और गा रहा है, घड़ा बनाते, घड़ा बनाने में लीन गा रहा है, ली, लीना कुछ गुनगुना रहा है, गायन कर रहा है, गाने गाते हुए घड़े को बना रहा है। ठीक, तो आप यहां देखें जो घट रचनायाम लगा हुआ है तो रचना के रूप कैसे चलेंगे? रचना, रचनायाम, रचनायाम दिया हुआ है। अब रचनायाम में सप्तमी का एक वचन लगा है, सप्तमी विभक्ति का एक वचन, सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा है। जैसे रूप चलेंगे हमारे रमा के, लता के, वैसे ही चलेंगे हमारे रचना के। ठीक, तो रमायाम बनता है सप्तमी एक वचन में और लतायाम बनता है सप्तमी एक वचन में, वैसे ही बना रचनायाम। तो इनका कारक चिन्ह है सप्तमी विभक्ति का मैं या पर, मैं या पर। ठीक, तो उन्होंने कह दिया घट रचनायाम लीना गायती, अर्थात घट घड़े को बनाते बनाने बनाने में लीन वो कुम्हार क्या है, कुछ गाना गुनगुना रहे हैं, गुनगुना रहा है। क्या क्या लीना, क्या क्या गा रहे हैं कि ज्ञातोपि जीविका तो रचयामि घटनाहं जीवनं भंगुरं सर्वं यथायं मृतिका घटा, यथा मृतिका घटा। देखें जरा कितनी अच्छी बात। अब देखो जो यहाँ घड़े को बनाते समय जो कुम्हार है, कुंभकार, कुंभकार है जो कुम्हार है, वो क्या कर रहा है, गायन गायन कर रहा है, गा रहा है। जैसे आज भी हम लोग भी कोई कार्य करते हैं तो मन में गुनगुनाते रहते हैं और लीन हो जाते हैं किसी कार्य को, बढ़िया से सुनते रहते हैं और गाते रहते हैं गाने। तो उसी प्रकार से कुंभकार भी क्या कर रहा है, घड़े को बनाते समय क्या है, लीन है, गायन में लीन है। और ज्ञातोपि ज्ञात्वापि जीविका तो रचयामि घटनानहम जीवनम क्षणभंगुरम सर्वं यथायं मृतिका घटा, यथायं मृतिका घटा।
देखें, ज्ञात्वा अपि, ज्ञात है मुझे। देखिए अब यहां देखें, अहम, अहम माने मैं, मुझे, ठीक, ज्ञात्वा अपि ज्ञात है, मुझे भी ज्ञात है कि जीव का हेतु रचयामी घटना, घटान, घड़े को बोले मुझे ज्ञान है, मुझे ज्ञात है, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं ये, मैं ये भी जानता हूं कि जीविका हेतु, अपनी जीविका चलाने के लिए, अपनी जीविका चलाने के लिए, अपना पेट भरने के लिए, अपने परिवार का पालन पोषण करने के लिए, इसी कारण से रचयामी मैंने बोले बनाता हूं क्या, बोले घटा। बोले मुझे मालूम भी है, मुझे सब कुछ मालूम है, फिर भी मैं अपनी जीविका हेतु, अपने पालन पोषण के हेतु, अपने घर के पालन पोषण के हेतु, अपने बच्चों का पालन पोषण करने हेतु, अपने परिवार का खर्च चलाने के हेतु कारण से मैं रचयामी माने बनाता हूं, घटा माने घड़ा, घटान माने घड़ों को, बहु द्वितीय का बहुवचन लगा हुआ है, घटान जैसे रामान वैसे ही घटान, तो राम यहां पर होगा घड़ों को, घड़ों को, और रचयामी रचयावह रचयामः, उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया लट लकार की लगी हुई है, रचयामी रचता हूं, बनाता हूं। जीविका हेतु माने अपने जीव को उपार्जन के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने कल्याण के लिए, अपने परिवार को चलाने के लिए मैं घड़ों को बनाता हूं। तो ज्ञात्वा अपि ज्ञातोपि, ठीक, तो मैं जानता हूं। फिर उन्होंने कहा कि जीवनम क्षणभंगुरम सर्वम यथा अयम मृतिका घटा। बोले जीवन भी क्या है? बोले भंगुरम, क्षण भंगुर है, जीवन भी हमारा एक क्षणिक मात्र के लिए है। बोले सर्वम यथा, बोले जैसे, बोले सब जैसे, जैसे अयम मृतिका घटा, जैसे यह मिट्टी का घड़ा, ऐसे ही हमारा जीवन भी क्या है? बोले मिट्टी के घड़े के समान है। ये गा रहा है कौन? आप लोगों ने देखा ना कि एक गाना है कि जिंदगी एक किराए का घर है, एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा। तो मौत जब तुमको आवाज देगी, घर से बाहर निकलना पड़ेगा। तो ये क्या है? जिंदगी ऐसी ही है, कोई क्षण का पता नहीं है। कुम्हार यही सोच रहा है कि जैसे मैं इस मिट्टी के घड़े को बनाता हूं और एक मिनट नहीं लगता बनाने में, तो एक घंटे, दो घंटे, दस घंटे लगते हैं, लेकिन इसका कोई समय नहीं है। अगर थोड़ा भी ये क्षणिक मात्र से हट गया तो एक पल में ये नष्ट हो जाएगा। और वो भी यही सोच रहा है कि जीवन भी हमारा क्या है? भंगुरम, क्षण भंगुर है। सर्वम यथा, जैसे बोले सब, सब जैसा, सबका जीवन ऐसा ही है। और यथा अयम मृतिका घटा, जैसे मिट्टी का घड़ा है। ये गायन कर रहा है कौन?
कुम्हार, कुम्हार गा रहा है क्योंकि वहां से चंदन और मल्लिका दोनों कहां जा रहे हैं, घड़े लेने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि दूध की उन्हें व्यवस्था करना है। तीस लीटर एक साथ दूध को उन्हें क्या करना है, एकत्रित करना है, इसीलिए वह कुम्हार के पास पहुंचते हैं। कुम्हार के पास पहुंचते हैं तो ज्ञात्वा प्लस अपि ज्ञातोपि जीविका हेतु हो, तो जीव को हेतु बन जाएगा, हेतु हो गया। रचयामी में उत्तम पुरुष का एक वचन, घटाना घटान प्लस अहम तो घटना द्वितीया का बहुवचन। जीवनम में जीवन क्षणभंगुर है तो प्रथमा का एक वचन, क्षणभंगुरम में प्रथमा का एक वचन, सर्वम में प्रथमा का एक वचन, यथा अयम तो यहाँ दीर्घ संधि हो गई है, मृतिका घटा, मिट्टी का घड़ा। ठीक, फिर चंदन क्या कहता है, अब चंदन जैसे ही वहां पहुंचता है कुम्हार के पास तो क्या कहता है, नमस्करोमि तात, नमस्करोमि तात, नमस्कार करता हूं। तात चाचा मान लीजिए, तात हम बड़े बड़ों के लिए क्या करते हैं, तात शब्द का प्रयोग करते हैं। तो चाचा मान लीजिए, ताता ताऊ मान लीजिए, बाबा मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए, उन्होंने नमस्करोमि तात, नमस्कार करता हूं। अब ये नमस्करोमि आया तो करता हूं ही आएगा, उत्तम पुरुष एक वचन लगा हुआ है, करोमि कुर्ता, ठीक है ना, करोमि कुर्ता, करोमि आमी आवाह आमा करोमि, तो नमस्कार करता हूं। पंच दस घटान इच्छामि, पंद्रह, पंच दस, पंच माने पांच, दस माने दस, पांच और दस, पंच दस, पांच दस घटा मतलब पंद्रह घटा घड़ों को इच्छामि माने चाहता हूं, पांच घड़ों को चाहता हूं, वो सॉरी पंद्रह घड़ों को चाहता हूं, पंच दस माने पंद्रह, घटान माने घड़ों को, इच्छामि माने इच्छा करता हूं, चाहता हूं। ठीक, अब देखिए यहां पंचदश हो गया है, ये संबोधन हो गया है, संबोधन, संबोधन का एक वचन, पूरा पूरा पद क्या कहलाएगा, ये संबोधन कहलाएगा। और घटान में द्वितीय विभक्ति का बहुवचन लगा, घटान में क्या लगा है, द्वितीय विभक्ति का बहुवचन। कैसे, जैसे रामः रामौ रामाः बनेगा, वैसे ही बनेगा रामम रामौ रामान, तो ये बनेगा हमारा घटम घटौ घटान, घटान बनेगा घड़ों को, तभी तो अर्थ निकलेगा, कर्ता न कर्म को, द्वितीय विभक्ति में को का अर्थ निकलेगा। और घटान को, घड़ों को, इच्छामि माने चाहता हूं, इच्छामि इच्छावह इच्छामा, ये उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया बन जाएगी। इच्छामि इच्छावह इच्छामा। किम दास्यसि, किम दास्यसि, क्या दोगे, तुम दोगे, क्या तुम दोगे या क्या आप दोगे। दास्यसि दास्यथा दास्यथ, ये मध्यम पुरुष की क्रिया और एक वचन की क्रिया लगी है, सी था था, दास्यसि दास्यथा दास्यथा दास्यथ, दास्यसि दास्यथा दास्यथ।
ये एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ठीक। ये कहां का है? देखो ये दास्यति, ये मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष में आ जाएगा दास्यति एक वचन में। किम माने क्या, क्या नमस्कार करता हूं तात, नमस्कार करता हूं तात, पंचदश पंद्रह घड़े चाहता हूं, क्या दोगे, क्या दोगे। अब देखें यहां से देवेश, देवेश कहता है। अब देवेश यहां जो नाम आया है ये घड़ कुंभकार, कुम्हार का ही आया। किसका आया है? देवेश। यहां पर कुम्हार कहा गया है, लेकिन यहां पर देवेश जो शब्द आया है वो कुम्हार का ही नाम है। किसका नाम है? कुम्हार का। तो ध्यान रखना, कथम न विक्रयणाय एव एते, अरे क्यों नहीं, कैसे नहीं देंगे। देखो उसने कहा ना क्या दोगे, भाई उसने यही पूछा ना कि मैं पंद्रह घड़े चाहता हूं, क्या दोगे? तो उन्होंने कहा कथम ना, कैसे नहीं। कथम माने कैसे, ना माने नहीं, अरे कैसे नहीं, विक्रणाय एव एते, मैं बेचने के लिए ही है। ये क्या है? बोले एव माने ए ही, ये सब क्या है? एते माने ए और एव माने ही, ये बेचने के लिए ही है। के लिए चतुर्थी का एक वचन लगा है, इसीलिए बेचने के लिए, विक्रणाय, विक्रणाय बेचने के लिए ही है। गृहाण घटान, ले लो घड़ों को, ग्रहण कर लो घड़ों को, घड़ों को ग्रहण कर लो। पंचाशत उत्तरैक शतम रूपकाणि च देहि, पंचाशत उत्तरैक, ठीक, उत्तर ऐक शतम मतलब पांच सौ रूपकाणि च देहि, और पांच सौ रुपये मुझे दे दीजिए, ठीक। पंचाशत, पंचाशत उत्तरैक उत्तर उत्तराह एक शतम रूपकाणि च देहि, और मुझे पांच सौ रुपये दे दो, ठीक। अब देखें यहां पर देखें गृहाण, ग्रहण कर लो, घटान में द्वितीय विभक्ति, ग्रहण कर लो घड़ों को और क्या कर दो, बोले पांच सौ रुपए रूपकाणी। रूपकाणी क्या दिया हुआ है? रूपकाणी, रूपकम रूपके रूपकाणी, तो ये प्रथमा का बहुवचन, चा माने और, और देही मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है देही, ठीक। तो और मुझे पांच सौ रुपए दे दो। अब चंदना, चंदन, चंदन क्या कहता है? साधु, साधु परम मूल्यम तो दुग्धम विक्रिय एवं दातुम शक्यते। साधु बोले सज्जन परम परंतु सज्जन, देखिए उसने चंदन कहता है किससे? कुम्हार से। देवेश से कहता है साधु सज्जन व्यक्ति सज्जन, परंतु मूल्यम तो दुग्धम विक्रिय यो दातुम शक्यते, मूल्य तो मैं दूध बिक जाने के बाद ही दूंगा, दे सकता हूं, दातुम शक्यते दे सकता हूं। ठीक, मैं दूध तो दूध के बिक जाने के बाद ही मैं क्या कर सकता हूं, पैसे दे सकता हूं, मूल्य दे सकता हूं। ठीक, अब यहां देखना, शक्यते शक्यते शक्यन्ते, ये कर्मवाच्य की क्रिया लगी है लट लकार एक वचन की। दातुम में तुमुन प्रत्यय दा धातु है, ठीक, तू माने तो, दुग्धम माने दूध, बिक्री माने बेचकर ही, एवं माने ही, मूल्य माने मूल्य और साधु माने सज्जन। हे सज्जन, हम मूल्य तो तभी दे पाएंगे जब दूध बिक जाएगा, दूध देकर की दूध बेचने के बाद ही हम मूल्य को दे सकते हैं। तो देवेश कहता है, देवेश क्या कहता है? क्षम्यताम पुत्र, क्षम्यताम पुत्र मूल्यम बिना तो एकमपि घटम न दास्यामि। क्षम्यताम पुत्र, मुझे क्षमा कर दो पुत्र, मुझे बेटा क्षमा कर दो, मूल्य के बिना तो एक भी घड़ा नहीं दे पाऊंगा, एक भी घड़ा नहीं दे सकता, एक भी घड़ा ना दास्यामि, न दे सकता हूं, नहीं दे सकता हूं। दास्यामि दास्यावह दास्यामा, उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया लग जाएगी। घटम माने घड़े को और एकम अपि माने एक भी, बिना माने नहीं और मूल्य माने मूल के, मूल के बिना तो एक भी घड़ा नहीं दे सकता हूं बेटा, क्षम्यताम, क्षमा कर दो, क्षमा चाहता हूं, क्षम्यताम पुत्र, क्षमा चाहता हूं। ठीक, आगे देखें, दास्यामी दास्यावा दास्यामा, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, ध्यान रखना, सॉरी ये लिट लकार नहीं दे सक दे सकूंगा, एक भी घड़ा नहीं दे सकूंगा। दास्यामी श्यामी श्यावह श्यामा, ठीक, दास्यामी। अब यहां पर एक बात ध्यान रख लेना कि जो ये दा धातु है हमारी देने के अर्थ में, ठीक, तो ये हमारी बनती है ददति ददतः, ददाति दत्तः ददंती, ऐसे रूप बनते हैं। तो ये हमारा मूल रूप में काम करती है लिट लकार भविष्य काल में, दास्यति दास्यतः दास्यन्ति, दास्यसि दास्यथा दास्यत, दास्यामि दास्यावह दास्यामः, इसमें रूप है। जैसे ऐसी पा धातु पिब के रूप में काम करती है, लेकिन उसके लिट लकार में रूप चलेंगे तो वो भी बनेगा पास्यति पास्यतः पास्यन्ति, पास्यसि पास्यतः पास्यत, पास्यामि पास्यावह पास्यामः। ठीक, दृश्य धातु भी चलती है तो उसके दृक्षति दृक्षता में चल जाते हैं, ठीक, और वैसे रूप चलते हैं पश्यति पश्यता में, तो इनमें थोड़ा सा परिवर्तन होता है, ध्यान रखना। मल्लिका, अब मल्लिका क्या कहती है? मल्लिका कहती है स्व आभूषणम दातुम इच्छति तात।
तात बाबा दादा जो भी है, तात स्व माने स्वयं के आभूषण माने आभूषण, दातुम इच्छति माने देना चाहती है, स्वयं के आभूषण देना चाहती है। तात यदि अधुनैव मूल्यम आवश्यकम तर्हि गृहाण एतत् आभूषणम, यदि आज ही मूल्य की आवश्यकता है तो गृहाण माने ले लो, एतत् आभूषणम मेरे आभूषण, ये मेरे आभूषण आज आप ले लो। अगर आज ही आपको मूल्य की आवश्यकता है तो मेरे जो आभूषण हैं आप इसको ले लो। देखें स्व आभूषणम, यहां दीर्घ दीर्घ संधि हो गई है, स्व प्लस आभूषणम, यहां से आ ले लिया और यहां से आ ले लिया, दोनों को मिलाया बड़ा आ बन जाएगा, तो स्व में आ की मात्रा लग जाएगी, भूषणम जुड़ जाएगा, स्वभूषणम, स्वभूषणम। ठीक, तो उन्होंने कहा कि अगर आज ही आपको इच्छा है, आपकी इच्छा है कि आज ही मुझे मूल्य चाहिए, आवश्यकता है, तो फिर क्या है, स्वाभूषण ले लो। दातुम इच्छति, देने की इच्छा से, अपने दातुम, दातुम अलग हो जाएगा, इच्छति इच्छता इच्छन्ति अलग हो जाएगा, दातुम में दा धातु तुमुन प्रत्यय लग करके दातुम बना हुआ है। ठीक, तो दातुम इच्छति देने की इच्छा से, स्व स्वयं के आभूषण देने की इच्छा से तात संबोधन लगा है। यदि अधुनैव, अधुना प्लस एव, तो यहां वृद्धि संधि हो गई है, अधुना, अधुना प्लस एव, बड़ा आ और ए दोनों मिल जाएंगे, आई बन जाएगा, बन जाएगा अधुनैव। क्या बनेगा, अधु नैव, अधुनैव बन गया, तो वृद्धि संधि हो जाएगी यहां। मूल्यम आवश्यकम तरही, तरही माने तो ही, गृहाण एतत् आभूषण, तो ग्रहण कर लो फिर ये आभूषण। फिर उन्होंने कहा देवेशा, देवेशा पुत्र के, अब वही कुम्हार बोल रहा है, कुम्हार क्या कहता है, पुत्री के ना अहम पाप कर्मम करोमि, अरे पुत्री के, अरे बेटी, ना अहम, ना माने नहीं, अहम माने मैं, मैं नहीं पाप कर्म करूं करता हूं, मैं ये पाप कर्म नहीं करता हूं। और कथम अपि न इच्छामि, कैसे भी ना माने नहीं, इच्छामि कैसे भी नहीं चाहता हूं, मैं अपनी किस मेरी ये मैं किसी भी प्रकार से ये नहीं चाहता हूं कि त्वाम आभूषण विहीना कर तुम, मैं तुम्हें किसी प्रकार से आभूषण विहीन नहीं कर तुम माने कर सकता। नयतो यथा अभिलिषितम घटान, और ले ली ले लो यथा अभिलिषितम, अपनी इच्छा के अनुसार घटाओ माने घटान माने घड़ों को, दुग्धम विक्रिय यो घट मूल्यम दातुम, और दूध बिक जाने के बाद घड़ों का मूल्य दे देना, दूध बिक जाने के बाद घड़ों का मूल्य दे देना।
ददातु दे देना। देखें जरा, पुत्रिके में संबोधन लगा हुआ है, न अहम, न प्लस अहम, दीर्घ संधि है, न अहम, आ प्लस आ, दोनों मिलेंगे आ, तो क्या हो जाएगा, न प्लस हम, क्या बनेगा, ना हम, आ की मात्रा इसमें लग जाएगी तो ना हम, ना हम। ठीक, अब क्या कह रहे हैं, ना अहम पाप कर्म, पाप कर्म करोमि कुरुतः कुर्वन्ति, ठीक बनेगा करोमि, करोमि कुर्वः कुर्वामः, तो करोमि बन गया। कथमपि नेच्छामि, ना प्लस इच्छामि, ना प्लस इच्छामि, ना प्लस इच्छामि, आ के बाद ई आ गया, ये बन जाएगा गुण संधि है, यहाँ बनेगा गुण संधि, और ना प्लस ई, वो आ प्लस ई बराबर ए, तो ए की मात्रा यहाँ लग जाएगी। ठीक, ने पर और इच्छामि, नेच्छामि त्वाम, त्वम त्वाम, द्वितीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, त्वम त्वाम त्वया तुभ्यम, ऐसे चलेगा, त्वम त्वाम त्वया तुभ्यम, जैसे अहम माम मया मह्यम। आभूषण विहीनाम षष्ठी विभक्ति लगी, आभूषण के विहीन, मैं तुम्हें बिना आभूषणों के नहीं कर सकता हूं, आभूषण विहीनाम षष्ठी विभक्ति। कर्तुम क्री धातु, तुमुन प्रत्यय कर्तुम, कर्तुम नयतु नि धातु, नयतु नयताम, नयतु नयताम नयन बनेगा तू ताम अंतु, नयम नयतु नयताम नयंतु, नि धातु ले जाने के अर्थ में, यथा अभ, अभ, अभि, अभि यथाभिलषितम, अभिलाषितम, यथा प्लस अभिलाषितम, अभिलषितम। ठीक, तो यहाँ आ और यहाँ आ दोनों मिलेंगे, बड़ा आ, ये बन गया यथा। ठीक, पहले से यथा में बड़ा आ है, लेकिन यहाँ दीर्घ संधि है। ठीक, यथा अभिलाष, अपनी इच्छा के अनुसार क्या कर लो, बोले घटान, माने घड़ों को, तो रामान वैसे ही बनेगा घटान, रामान वैसे ही बनेगा घटान। द्वितीय विभक्ति का बहुवचन दुग्धम विक्रिय बी, देखिए बी उपसर्ग पूर्वक क्री धातु से विक्रिय घट मूल्यम ददातु, ददातु ददताम ददंतु बनेगा, तो तू ताम अंतु बनेगा ददातु। उभौ, अब दोनों बोलते हैं, दोनों क्या बोलते हैं, धन्योसी तात धन्योसी, धन्य हैं आप, धन्य हैं आप, हे तात आप धन्य हैं, धन्य हैं आप, धन्य प्लस असि, धन्यः प्लस असि, धन्योसि, ये बना है ना धन्य, विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाएगा और आ आएगा अवग्रह के रूप में, आ आ जाएगा अवग्रह में और ऐसे जुड़ जाएगा धन्योसि, धन्योसि विसर्ग संधि, धन्योसि तात धन्योसि, दोनों जगह ध्यान रखना। फिर इसके बाद अन्वय, अन्वय है, देखें जरा, बोले धन्यो होता यथा, देखिए यहाँ क्या है ना, यथा एस मृतिका घटा, जो पहले श्लोक आया था ना, जो मिट्टी का घड़ा, ये वो ये मिट्टी के घड़ा बनाते समय वो लीन था कुमार, पहले श्लोक का उसी का ये हमारा क्या है, उसी का क्या है, अन्वय है। यथा एस मृतिका घटा तथा सर्वजीवनम भंगुरम ज्ञात्वा अपि अहम जीव का हेतु घटान रचयामि। बोले जैसे मिट्टी का घड़ा वैसे ही सभी का जीवन क्षण भंगुर है, जान जानकर भी अहम मैं ये सब क्या कर रहा हूं, बोले घड़ों का, अपनी जीविका उपार्जन करने के लिए घड़ों को बना रहा हूं। इसके शब्दार्थ देख लें पहले, शब्दार्थों के पढ़ने के बाद फिर आगे चलते हैं अर्थ पर। घट रचनायाम माने घड़े की रचना में, ज्ञातोपि माने जानकर भी, भंगुरम माने टूटकर, टूटकर समाप्त होने वाला, यथेश माने जैसे, यह मृतिका घटा मिट्टी का घड़ा, पंचदश माने पंद्रह, विक्रयाण विक्रयणाय बेचने के लिए, विक्रिय माने बेच करके, अधुनैव माने अब ही, और नयतु माने ले जाओ, ददातु माने दो, ददातु माने दो, ले जाओ और दो। अर्थ देखें चौथे दृश्य में क्या बताया गया है, चौथे दृश्य में कैसी वार्तालाप हो रही है इनकी, देखें जरा। कुम्हार कहता है घड़े की रचना में लीन गाता है, लीन है और गाता है, जैसा यह मिट्टी का घड़ा वैसा ही सारा जीवन क्षण भंगुर, जानकर जीविका के कारण मैं घड़ों को बनाता हूं, जीविका के कारण मैं घड़ों को बनाता हूं। तो चंदन कहता है श्रीमान नमस्ते करता हूं, श्रीमान मैं आपको नमस्ते करता हूं, पंद्रह घड़े चाहता हूं, क्या दोगे? देवेश कहता है कैसे नहीं, ये बेचने के लिए ही है, घड़े ग्रहण करो और पांच सौ रुपए दे दो, घड़ों को ग्रहण करो और पांच सौ रुपए दे दो। चंदन कहता है ठीक है, परंतु मूल्य तो दूध बेचकर ही दे सकते, परंतु मूल्य जो, जो इसके पैसे आप पांच सौ रुपए मांग रहे हो, ये तो मैं दूध बेचकर ही आपको दे सकता हूं, अभी नहीं दे सकता। फिर क्या, फिर देवेश कहता है हे पुत्र क्षमा करो, क्षमा करो, मूल्य के बिना तो एक भी घड़ा नहीं दूंगा, क्षमा करो, मूल्य के बिना तो एक भी घड़ा नहीं दूंगा। तब मल्लिका कहती है, उसकी चंदन की पत्नी कहती है कि अपने आभूषण देना चाहती हूं, चाहती है तात, यदि आज ही मूल्य आवश्यक है तो यह आभूषण मुझसे ग्रहण करो, ये मेरे आभूषणों को ग्रहण करो। देवेश कहता है हे पुत्री मैं पाप कर्म नहीं करता हूं, हे पुत्री मैं पाप कर्म नहीं करता हूं, मैं तुमको आभूषण विहीन नहीं करना चाहता हूं, मैं तुमको आभूषण विहीन नहीं करना चाहता। जैसे घड़े चाहिए, जैसे घड़े चाहिए ले लो, दूध बेचकर ही घड़े का मूल्य दे दो, दूध बेच लो फिर मुझे घड़े का मूल्य दे दो। दोनों कहते हैं हे तात तुम धन्य हो, तुम धन्य हो, तुम धन्य हो तात, तुम धन्य हो। कौन कहते हैं? चंदन और मल्लिका। ये हमारा पंचम दृश्य आ गया। पंचम दृश्य में क्या बातचीत हो रही है अब दोनों की देखें जरा, देखें यहां से पंचम दृश्य, पांचवा दृश्य आ गया है। देखें अब, मासांतरम संध्या काला एकत्र रिक्ता नूतन घटाः सन्ति दुग्ध क्रेतारः अन्ये च ग्रामवासिनः अपरत्र आसीनः। देखें जरा, मासांतरम महीने के अनंतरम, अंत में, महीने के अंत में मासांतरम, यहां दीर्घ संधि हो जाएगी, मास प्लस अनंतरम, मास प्लस अनंतरम, मासांतरम, मासानंतरम। ठीक, महीने के अंत में संध्या काला, संध्या के समय, संध्या काला मतलब संध्या के समय, संध्या के समय एकत्र रिक्ता, एक, एक जगह एकत्र, रिक्ता माने खाली, नूतन घटा माने नए घड़ों को, संति माने है, नूतन घड़ों को एक जगह एकत्र करके खाली घड़े, नए खाली घड़ों को रख दिया। दुग्ध क्रेतारा, और दूध की लाइन, दूध की लाइन में भरने के लिए रख दिए। अन्य च ग्रामवासिना अपरत्र, अपरत्र आसीना, और अन्य, और अन्य ग्रामवासियों को दूसरी जगह आसीन माने बैठ गए, और अन्य जगह ग्रामवासी बैठ गए, अपरत्र आसीना दूसरी जगह आसीन हो गए, बैठ गए। ठीक, यहां से देखें एकत्र, एकत्र में क्या हो जाएगा, एकत्र, एकत्र करके रिक्ताह माने खाली, रिक्ता, रिक्तम रिक्ते, रिक्ता रिक्तौ, वो रिक्तः रिक्तौ रिक्ताह प्रथमा का बहुवचन हो जाएगा। नूतन घटाह प्रथमा का, नूतन घटाह नूतन घटौ नूतन घटाह प्रथमा का बहुवचन। अस्ति स्ता संति प्रथमा का बहुवचन। एक घड़ा तो था नहीं, कितने घड़े थे? पंद्रह, पंचदश घटान। ठीक, पंद्रह घड़ों को, पंद्रह घड़े थे। और दुग्ध क्रेतारा, और दूध बेचने के लिए, क्रेता खरीदने के लिए, दूध खरीदने के लिए अन्य और अन्य और अन्य में अन्य ग्रामवासीना अप्रत्यासीना, और दूध खरीदने वाले जो थे लाइन में क्रेताराह खरीद का और दूध खरीदकार खरीदने वाले, ग्रामवासीना माने गांव के वासी, अपरत्र माने दूसरी जगह, आसीन माने बैठ गए, आसीना ग्रामवासीना। चंदन, अब चंदन क्या है? चंदन बोलते हैं। अब चंदन क्या है? देखो चंदन क्या, धेनुम प्रणम्य, धेनुम प्रणम्य, धेनु माने कौन? गाय, जो उसकी नंदिनी गाय थी उस गाय को धेनुम प्रणम्य माने प्रणाम करके, प्रा उपसर्ग पूर्वक नम धातु से, नम धातु से ल्यप प्रत्यय लगा करके, ल्यप प्रत्यय लगा करके यहां पर हमारा प्रणम्य बनता, ठीक। तो यहां प्रणाम करके, प्रणाम करके मंगलाचरणम विधाय, मंगलम आचरणम विधाय, मंगलाचरण किया, मंगल प्लस आचरणम विधाय, विधि पूर्वक मंगल आचरण किया। आपको बता दूं कि मंगलाचरण क्या है। विधि पूर्वक जो मंगलाचरण उसने विधाय माने नियम पूर्वक किया, वो मंगलाचरण है क्या? मंगलाचरण की बात करते हैं तो मंगलाचरण है क्या? देखिए मंगलाचरण तीन प्रकार का होता है। मंगलाचरण कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का मंगलाचरण। सबसे पहले बात करते हैं नमस्कारात्मक, नमस्कारात्मक मंगलाचरण नमस्कारात्मक। नंबर दूसरा होगा हमारा वस्तु निर्देशात्मक, वस्तु निर्देशात्मक, वस्तु निर्देशात्मक। नंबर तीसरा होगा हमारा आशीर्वादात्मक। क्या होगा? आशीर्वादात्मक। ये तीन प्रकार के मंगलाचरण होते हैं। देखिए, और सीधा आपको मैं बता दूं, मंगलाचरण किसी कार्य को करने से पहले भगवान की आराधना करना, नारियल आदि को तोड़ना, प्रसाद आदि को चढ़ाना, ये मंगल आचरण है। जैसे हम लोग कभी हमारा नवीन घर बनता है, नया घर बनता है, तो बोले इसमें सुंदरकांड करा लेते हैं, इसमें सत्यनारायण की कथा करा लेते हैं, ये मंगल आचरण है। तो उसी प्रकार से उसने भी धेनु को प्रणाम किया, गाय को प्रणाम किया, तीस लीटर दूध को निकालना है, अब किसी के यहाँ दूध देने जाना है, बड़ा काम है, तो क्या कर रहा है? मंगलाचरण करा, धेनु को प्रणाम किया, चंदन आदि तिलक आदि किया, उसको प्रणाम किया, मंगल आचरण किया, विधि पूर्वक से किया, और मल्लिका, मल्लिका को और अपनी पत्नी को आवाहयति माने बुलाता है।
अपनी पत्नी को बुलाता है। अब देखें यहाँ पर, यहाँ मंगल प्लस आचरण दीर्घ संधि, विधाय में भी उपसर्ग धी धातु है, विधाय बन गया है और मल्लिकाम में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है। मल्लिका के रूप चलेंगे हमारी लता के समान, रमा के समान। रमा रमाम रमया रमायै, लता लताम लतया लतायै, मल्लिका मल्लिका मल्लिकया मल्लिकायै। ये मल्लिका वो नहीं समझिए ना बॉलीवुड वाली, ध्यान रख लेना। हाँ, ये मल्लिका चंदन की पत्नी है, ठीक है। तो ये अपनी बॉलीवुड वाली मल्लिका शेरावत नहीं है, ध्यान रख लेना। ये मल्लिका है कौन? चंदन की पत्नी। अब ये भी बहुत बुद्धिमान है, इन्होंने भी नहीं रोका कि गाय का दूध सूख जाएगा। अभी देखना आगे पता चलेगा कि गाय किस प्रकार से प्रहार करती है। क्यों? क्योंकि एक महीने तक तुमने गाय को नहीं लगाया, अब गाय से क्या चाहते हो? देखो ध्यान रखना, मल्लिका में द्वितीय विभक्ति मल्लिका को, इसीलिए एक द्वितीय विभक्ति लगी है, इसीलिए इसमें अर्थ क्या निकलेगा? को का अर्थ निकलेगा। द्वितीय विभक्ति का कारक चिन्ह होगा कर्ता ने कर्म को करण चिन्ह से जान और संप्रदान को के लिए अपादान से मान। संबंध काके की नाने नी रारे री है पहचान और अधिकरण में पेपर कारक चिन्ह बखान। ये कारक चिन्ह है, कारक चिन्हों को याद रखना। और आवाहयति आवाहयतः आवाहयन्ति, ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया लगी है कर्मवाच की। आवाहयति आवाहन किया और उसने जैसे गाय को प्रणाम किया और मंगलाचरण करने के बाद उसने मल्लिका को बुलाया, अपनी पत्नी को आवाहित किया और बुलाया, मल्लिके, अरे मल्लिके, मल्लिके सत्वरम आगच्छ, शीघ्र आओ। अरे मल्लिके शीघ्र आओ, सत्वरम जल्दी से, जल्दी से आओ बुला रहा है, क्योंकि अब उसको उत्सुकता सता रही है, क्योंकि एक साथ क्या है, तीस लीटर दूधों को उसको दूध निकालना है और फिर उस जहां उत्सव है, प्रोग्राम है, वहां देने भी जाना है। ठीक, आगे देखें मल्लिका। अब मल्लिका कहती है आयामी नाथ, वो भी कह रही नाथ तुम काम करो मैं आती हूं, चालू तो करो, प्रारंभ तो करो लगाना, दोहना, गाय से दूध दोहन करना तो प्रारंभ करो। आयामी आयामी आयावह आयामः, उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया लगी आयामी। नाथ स्वामी, हे पतिदेव मैं आती हूं, मैं आती हूं, शुरुआत तो करो। दोहनम आरभस्व तावत, तब तक आप दोहन शुरू आरंभ तो करिए, आरभस्व तावत, तब तक क्या करो, दोहनम माने दोहन आरभस्व, आरंभ करो, आरंभ करो। हे नाथ स्वामी मैं आती हूं, मैं अभी आती हूं, तुम जब तक दूध तो चालू करो निकालना, दोहन करना। देखें या आगे चलेंगे, यहां संबोधन लगा हुआ है, ध्यान रख लेना, और यहां भी संबोधन लगा हुआ है, ठीक। आ गच्छ यहां पर ध्यान रख लेना, आ उपसर्ग है और गच्छ बना हुआ, गच्छ गच्छतम गच्छत रूप बनेगा हमारा लोट लकार का, आज्ञार्थक लोट लकार मध्यम पुरुष का रूप लगा, ठीक। जल्दी से आओ, आदेशात्मक वाच्य। चंदन, अब चंदन यहां क्या बात कर रहे हैं ध्यान रखना। चंदन से जैसे ही उसने ये कहा तो यदा धेनो समीपम, यदा धेनो समीपम गत्वा दुग्धम इच्छति तदा धेनुं पृष्ठपादेन प्रहरति चंदनश्च पात्रेण सह पतति नंदिनी। ठीक, नंदिनी दुग्धम देहि, ये यहां तक, ठीक। वो कह रहा है यदा जैसे, यदा माने जब, यदा जब जब, यदा यदा ही धर्मस्य, यदा बोले जब, धेनो समीपम, धेनो के समीप, किसके समीप? धेनु कौन है? नंदिनी, गाय, गाय है धेनु। अब ये धेनु जो रूप बना हुआ है षष्ठी विभक्ति बना हुआ है, क्या क्या है? समीप, धेनु के समीप गत्वा माने जाकर, षष्ठी विभक्ति लगी, धेनो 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 धेनो, षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, षष्ठी विभक्ति का एक वचन। धेनु के समीप, धेनु के समीप, गाय के समीप, गत्वा माने जाकर के, यहां धेनु का षष्ठी विभक्ति एक वचन, समीपम, समीपम समीप में जाकर के, गत्वा गम धातु और कित्वा प्रत्यय से गत्वा बनेगा तो जाकर अर्थ निकलेगा जाकर। तो धेनु के समीप जाकर दोग्धुम माने दूध को, दूध को क्या है? इच्छति, दूध को इच्छति माने चाहता है, दोनों के समीप जाकर के दूध चाहता है। और तदा माने तब, धेनु जैसे ही वो दुग्धुम दुहने, दुहने की इच्छा करता है, धेनु के समीप जाकर के, जाकर दूध दुहने की, दुग्धुम माने दुहने की, और इच्छति माने इच्छा करता है, पकड़ता है उसके जैसे उसके स्तन भार को पकड़ता है। और तदा माने तब, धेनुम माने गाय, धेनु माने गाय, धेनु माने गाय, पृष्ठ पादेन, पृष्ठ माने पीछे के और पादेन माने पैर, पीछे के पैरों के द्वारा प्रहरति, प्रहार करती, पीछे के दोनों पैरों के द्वारा प्रहार करती है, मारती। देखिए प्रहरति माने प्रहार करना, और पृष्ठ माने पीछे के, और पादेन माने पैर, पैरों के द्वारा पृष्ठ पादेन प्रहरति, प्रहरत हरता प्रहरंती। तो ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का प्रा उपसर्ग पूर्वक हरति हरता हरंती होगा।
और प्रहार करती है। और चंदनस चंदना पात्रेण चा चंदना, चंदना पात्रेण शह, और फिर क्या चंदन, और चा माने और, और चंदन प्रथमा का एक वचन लगा है, और चंदन पात्र के द्वारा, पात्र के साथ हो, पात्र के साथ पतति माने गिरता है, पतति माने गिरता है नंदिनी। अब देखना यहां सह लगा है ना, सह साकम समम सार्धम तृतीया, सूत्र आता है हमारा सह साकम समम सार्धम तृतीय, सह साकम समम सार्धम तृतीय, सह साकम समम सार्धम तृतीय। सह के योग में ये सह लगा, इसी के योग में पात्रण में तृतीय विभक्ति लग गई। तृतीय विभक्ति चंदन पात्र के साथ, जो पात्र लेके गया था ना, जो जिसमें बाल्टी आल्टी लेकर के गया होगा या कोई पात्र लेकर के गया होगा दूध दोहने के लिए, तो उसी पात्र के साथ पतति माने पतति पतता पतंती, गिरता, गिर जाता। दोनों पैर जब पड़ते हैं ना पीछे के, तो गिरता है। नंदिनी, नंदिनी को संबोधन करता है, अरे नंदिनी दुग्धम देही, दूध दो, दुग्धम देही दूध को दो, दुग्धम देही दूध को दो, देही मध्यम पुरुष की क्रिया लगी हुई है, देही दूध को दो, किम जातम ते, क्या क्या जाता है तुम्हारा, दूध को दो, क्या जाता है तुम्हारा, किम जातम ते, ते माने तुम्हारा, क्या जाता है तुम्हारा, पुनः प्रयासम करोति, दोबारा से प्रयास करता, दोबारा से प्रयास करने के लिए पहुंचते हैं। करोति कुर्ता कुर्वन्ति, प्रयासम कुर्ता, नंदिनी च पुनः पुनः पाद प्रहारेण ताड़यित्वा चंदनम रक्त रंजितम करोति। नंदिनी और फिर नंदिनी पुनः पुनः दोबारा दोबारा जितनी बार उसने प्रयास किया, दोबारा दोबारा पाद प्रहारेण पैरों के प्रहार के द्वारा ताड़ित्वा माने मार करके, चंदनम माने चंदन को रक्त रंजितम करोति माने खून से लथपथ कर देती है, रक्त रंजित कर देती है। तृतीया विभक्ति ताड़ित्वा त्वा प्रत्यय लगा है चंदनम चंदन को, द्वितीय विभक्ति रक्त रंजितम माने खून से लथपथ, करोति करती माने करती है। हा हाय संबोधन हाय हतो अस्मि चीत्कारः कुर्वन् पतति, और जैसे ही उसको हाँ मार डाला मुझे, चिल्ला करके, चिल्लाते हुए पतति माने गिरता है। सर्वे आश्चर्येण चंदनम अन्यो अन्यन अन्य अन्यः और अन्यम च पश्यन्ति, और सभी आश्चर्य के द्वारा चंदन को अन्य प्रकार से देखते हैं, देखते देखें सर्वे में बहुवचन, सप्तमी का एक वचन लगा सर्वे, लगा है। फिर यहाँ आश्चर्येण, सभी में आश्चर्य के द्वारा, चंदन माने चंदन को, पश्यन्ति पश्यता पश्यति पश्यन्ति पश्यति पश्यता पश्यन्ति बहुवचन लगा है। ठीक, पतति पतता पतंती, कुर्वन, ठीक, ये देख लेना। आगे देखें, शब्दार्थ देख लें पहले शब्दार्थों को। रिक्ताह माने खाली, नूतन घटाह माने नए घड़े, दुग्ध क्रेतारा माने दूध खरीदने वाले, आशीना माने बैठे हैं, प्रणम्य माने नमस्कार करके, और आवाहयति माने बुलाता है, बुला रहे हैं सभी। सत्वरम माने शीघ्र या जल्दी से, पृष्ठ पृष्ठपादन माने पीछे के पैर से, ताडित्वा माने पीट करके, रक्त रंजिता माने खून से लथपथ, अकुर कुर्बन माने करता हुआ, अन्योन्यन माने परस्पर, अन्योन्यन का मतलब परस्पर। पांचवें दृश्य में देखिए शुरुआत हुई थी, महीने के बाद संध्या काल खाली नए घड़े इकट्ठे हैं, अन्य दूध खरीदने वाले और दूसरे ग्रामवासी यहाँ बैठे हैं। चंदन कहता है गांव को गाय को प्रणाम करके मंगलाचरण करके मल्लिका को बुलाता है, हे मल्लिका शीघ्र आओ। मल्लिका कहती है हे स्वामी आती हूँ, तब तक दुहना शुरू करो। तब तक आप क्या करो, दूध को दुहना शुरुआत करो, मैं अभी आती हूँ। चंदन कहता है कि जब गाय के समीप जाकर के दुहना चाहता है तब गाय पिछले पैर से मारती है, पीछे के पैरों से मारती है और चंदन पात्र के साथ गिरता है। कैसे गिरता है? पात्र के साथ गिरता है। हे नंदिनी दूध दो, तुम्हें क्या हुआ है? फिर प्रयास करता है और नंदिनी बार बार पैर के प्रहार से पीटकर चंदन को खून से लथपथ कर देती है। हाय मैं घायल हूं, मैं घायल हो गया। चीत्कार करता हुआ गिरता है। सब आश्चर्य से चंदन को और वो एक दूसरे को देखते हैं, आश्चर्य के साथ देखने लगते हैं। और पूरे गांव के लोग भी मूर्ख हैं, समझ में तो मुझे ये नहीं आ रहा, पूरे गांव के लोग ही मूर्ख हैं। किसी ने ये नहीं बताया है कि महीने भर गाय को नहीं लगाया, वो कैसे अब दूध लगाने देगी। इतने विद्वान व्यक्ति वहां रहे होंगे, गांव के पुराने लोग होंगे, किसी ने नहीं बताया। चंदन भी चंदन हो गए और मल्लिका मल्लिका हो गई, फिर क्या है, गांव के लोग भी ठीक ही हैं, मूर्खों का गांव ही होगा। ठीक, चले अब सातवें नंबर के पैराग्राफ में क्या होता है। अब यहां पर देखिए चिल्लाने लगा, सब एक दूसरे को देखने लगे हैं। देखते देखते अब क्या होता है, देखें ध्यान से। मल्लिका, मल्लिका क्या कहती है, ध्यान से देखना। मल्लिका कहती है चीत्कारम श्रुत्वा। अब आवाज को सुनकर, चिल्लाहट को सुनते हुए जैसे ही चंदन चिल्लाने लगा तो उस चीत्कार को सुनकर के, सुनकर, श्रुत्वा में त्वा प्रत्यय लगा हुआ है इसलिए सुनकर, झटिति प्रविश्य, जल्दी से प्रवेश हुई, प्रविश्य प्रा उपसर्ग पूर्वक विष धातु से ल्यप प्रत्यय से प्रविश्य बन गया। झटती नाथ स्वामी, जल्दी से आती है और कहती है स्वामी किम क्या जातम मन हुआ, क्या हुआ स्वामी, कथम मन कैसे, तुम मन तुम्हें रक्त रंजितम, तुम कैसे रक्त रंजित हो गए हो, खून से लथपथ कैसे हो गए हो, कैसे खून से लथपथ हो गए हो हे स्वामी, कथम कैसे। चंदन कहता है, चंदन कहता है कि धेनुम दुग्धम अनुमतिम एवं न ददाति दोहनम प्रक्रियाम आरभमाणम एवं ताड़यति माम। देखें जरा, वो कहती है चंदन, चंदन कहता है धेनुम माने गाय, धेनु प्रथमा का एक वचन, दोग्धुम गाय, गाय दोग्धुम माने दूध को दोहने का, दोहने की अनुमति माने अनुमति, एव माने नहीं, वो ना माने नहीं, एव माने ही, ददाती गाय दोहने की अनुमति ही नहीं देती। ददाति दत्तः ददंती, ददाति दत्तः ददति, ऐसे रूप बनेगा लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। ददाति दत्तः ददति ऐसे बनेगा, ठीक। तो धेनु प्रथमा का एक वचन, दोग्धुम दोहने की, दोग्धुम दोहने को अनुमति ही नहीं दे रही, गाय दूध दोहने को अनुमति ही नहीं दे रही है। और क्या, दोहनम प्रक्रियाम, दोहन की प्रक्रिया मैं जैसे ही आरंभ करता हूं, आरंभ मानम आरंभ करता हूं, एवं माने वैसे ही क्या है, ताड़यति माम, मुझे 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 क्या करती है, ताड़यति मारती है, मुझे मारती है। प्रक्रियाम, यहां देखें प्रक्रियाम, प्रक्रिया प्रक्रियाम द्वितीय, दोहने की प्रक्रिया को आरंभ मानम माने आरंभ करता हूं तो द्वितीय का एक वचन, आरंभ मानम में प्रथम द्वितीय का एक आरंभ करता हूं, एवं माने ही ताड़यति ताड़यता ताड़यंती, तो ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप। माम अहम माम द्वितीय का एक वचन, अहम माम मया मह्यम अस्मत् का रूप, ये अस्मत् का रूप हो जाएगा। जैसे ही मैं गाय गाय धेनु ये दूध दोहने की अनुमति ही नहीं देती है, जैसे ही दूध दोहन करने की प्रक्रिया को आरंभ करता हूं वैसे ही वो मुझे मारती है। तब मल्लिका, मल्लिका कहती है, मल्लिका धेनुम स्नेहन वात्सल्येन च अकार्य दुग्धुम प्रयतते किंतु धेनुम दुग्धहीना एव इति अवगच्छति। मल्लिका ने देखा, देखो मल्लिका धेनुम माने गाय को स्नेहन माने स्नेह के द्वारा, वात्सल्यन और वात्सल्यता के द्वारा, अकार्य माने देखती है, अकार्य अकार्य दुग्धुम, और जैसे ही वहां गई और अकार्यम दुग्धुम प्रयत्ते, बोले हम वैसे ही फालतू में उसको दूध दोहने का प्रयास कर रहे हैं, किंतु धेनुम माने गाय, गाय ने दुग्धहीना माने दूध सूख गया है, एवं माने ही इति अवगच्छति।
दूध सूख ही गया। देखें जरा, मल्लिका धेनु में, स्नेहन में तृतीय विभक्ति, वात्सल्यन में भी तृतीय विभक्ति लगी, चा माने और, और दोग्धुम द्वितीय विभक्ति, प्रायतते प्रायतयेते, ठीक, यहाँ पर भी कर्मवाच की क्रिया लगी हुई है। धेनु में प्रथमा विभक्ति, दुग्धहीना माने दुग्धहीन हो गया है, सूख गया है, दुग्धहीन हो गया, सूख गया है दूध। इति अवगच्छति, अव उपसर्ग है, गच्छति गच्छता गच्छन्ति, अव उपसर्ग लगा, ठीक। मल्लिका, अब मल्लिका क्या कह रही, चंदनम प्रति नाथ, हे स्वामी, चंदनम प्रति देखना, हे नाथ हो, अति अनुचितम कृतम आवाभ्याम यत, हम लोगों ने बहुत, देखिए आवाभ्याम माने हम दोनों ने, हम दोनों ने जो भी किया वह अति अनुचितम कृतम, बहुत अनुचित किया, बहुत अनुचित किया हे स्वामी, हम दोनों ने ये बहुत अनुचित किया। आवाभ्याम लगा हुआ है, अस्मत् का रूप लगा हुआ है और द्विवचन का रूप लगा हुआ है, ध्यान रख लेना। आवाभ्याम तृतीया में हम दोनों से बहुत ही अनुचित काम हुआ है। कैसे? जो मास पर्यंतम धेनु दोग्धम न कृतम, जो हमने पूरी महीने भर गाय का दोहन नहीं किया, बहुत अनुचित हो गया है जो हम लोगों ने महीने भर गाय का दोहन नहीं किया। क्यों? पूरे महीने की बात कर रहे हैं, पांच पर्यंतम, पूरे एक महीना हो गया है। धेनो माने गाय गाय, धेनु माने गाय का, दोहनम माने दोहन, ना माने नहीं, कृतम माने किया। सा पीड़ा अनुभवती, उसको बहुत पीड़ा हुई होगी, बहुत पीड़ा हुई होगी, उसको बहुत पीड़ा हुई। अतएव ताड़यति, इसीलिए वो हम लोगों को मार रही है, इसीलिए वो मार रही है, ताड़यति। देखें अति अनुचितम, यहां आपकी यण संधि हो जाएगी, अति प्लस अनुचितम, अनुचितम, अत ई प्लस अनुचितम, यण संधि है, ई के स्थान पर या बनेगा अत्य, अनुचित का आ मिल जाएगा तो यह पूरा हो जाएगा नुचितम, नुचितम, अत्यनुचितम, बहुत अनुचित किया है। कृतम आवाभ्याम, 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 द्विवचन में देखना, तृतीय चतुर्थी पंचमी, आवाभ्याम, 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 षष्ठी सप्तमी आवयोः आवयोः, और प्रथमा द्वितीय आवाम आवाम बनता है। कैसे? आवाम आवाम ऐसे बनता है, आवाम आवाम, यहां बनेगा आवाभ्याम, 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 सब में बनता है, रमाभ्याम, रमाभ्याम, रमाभ्याम बनता है ना, सब में, सब में बनता है आवाभ्याम आवाभ्याम। ये द्विवचन का रूप है। यत माने जो, मास पर्यंत माने पूरे महीने, धेनो माने गाय को, धेनु षष्ठी व्यक्ति का दोहनम न कृतम कृतम सा पीड़ा अनुभवती अनुभवतः अनुभवंती, ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, अतएव ही ताड़यति ताड़यतः ताड़यन्ति, इसीलिए वो हम लोगों को क्या कर रही है, ताड़े मार रही है, इसीलिए वो हम लोगों को मार रही है, इसीलिए क्योंकि हम लोगों ने क्या किया है, गलत किया है उसके साथ, बहुत गलत किया है, उसको बहुत पीड़ा का अनुभव हुआ है और पीड़ा के कारण वो आज हम लोगों को क्या कर रही है, मार रही है। चंदन, चंदन कहता है देवी मयापि ज्ञातम यत, मुझे भी यही ज्ञात हुआ है, अस्मा भी सर्वथा अनुचित मेव कृतम यत पूर्ण मास पर्यंतम दोहनम न कृतम अतएव इयम दुग्धहीना जाता सत्यमेव उक्तम। सत्यमेव उक्तम। देखें देवी, अब यहाँ देवी आ गए, अभी तो मल्लिके की बात कर रहे थे, अब देवी पे आ गए हैं। देवी संबोधन हो रहा है, देवी पत्नी के लिए कहा गया, देवी मयापि मुझे, मुझे भी, अहम माम मया मेरे द्वारा भी ज्ञातम माने ज्ञान हुआ है, जो मुझे भी यह ज्ञात हो गया है, मुझ, मुझे भी बहुत ज्ञात हुआ है कि अस्मा भी जो हमारे द्वारा, हमारे द्वारा सर्वथा अनुचितमेव, हमारे द्वारा ये सब प्रकार से अनुचित हुआ, हम लोगों ने बहुत अनुचित किया है। देखिए अस्मा भी कहाँ का रूप है, देखें मया तृतीय विभक्ति, अहम माम मया, क्या बनेगा, अहम माम मया, अहम माम मया बन जाएगा, अहम माम मया। और अस्मा भी कहाँ बनेगा, बहुवचन कहाँ बनेगा, वयम, अहम अहम आवाम वयम, वयम अस्मान अस्मा भी, ये बनेगा, ये बहुवचनांत, ये एक वचन है, ये बहुवचन, ठीक। अहम माम मया वयम अस्मान अस्मा भी, ठीक, यहां पर अस्मा भी आ जाएगा तृतीय, हमारे द्वारा, हम दोनों के द्वारा। देखिए सर्वथा अनुचितमेव, अनुचित हुआ है, कृतम अनुचित किया है, यत माने जो, पूर्ण मास पर्यंतम पूरे महीने के अंत में, पर्यंत बाद, दोहनम माने दोहन ना माने नहीं, कृतम माने किया, अतएव इयम दुग्धहीना, इसी कारण से इसका दुग्धहीन माने जाता, दूध सूख गया है, दुग्धहीन आ जाता, सूख गया है। सत्यमेव उक्तम, इसीलिए सत्य कहा गया। क्या कहा गया है, बोले कि कार्यम अद्यतनीयं यत् तद्दैव विधीयताम विपरीता गति अस्यास्या कष्टम लभते ध्रुवम। बोले इसीलिए कहा गया है, सत्य कहा गया है कि कार्यम अद्यतनीयम, कार्यम अद्यतनीयम यत् तद्दैव विधीयताम विपरीता गतिर्यस्य सः कष्टम लभते ध्रुवम। बोले ये सत्य है कि आज अगर अद्यम लिखा ना, अद्यम माने आज, जो कार्य आज कार्य करना है, यत माने उसे अगर विधि पूर्वक आज ही नहीं किया गया और विपरीत गतिर यस्य सह कष्टम लभेत, और अगर उसे छोड़ दिया कि हम आगे कर लेंगे तो निश्चित है कि हमें उससे क्या है, कष्ट होगा। यह ध्रुव सत्य है, कष्ट होगा। आज जो कार्य करना है उसको आज ही कर लेना चाहिए और आगे छोड़ने के लिए और उसको इकट्ठा करने के लिए हमेशा कष्टकारी होता है। बोले ये सत्यमेव उक्तम, सत्य ही कहा गया, सत्य कहा गया है, इसीलिए हमें कार्य को आज ही कर लेना चाहिए। कार्यम अद्यतनीयम तद तदद्यैव तद अद्यैव, तो यहां वृद्धि संधि हो गई है और विधीयताम क्या बनेगा, विधीयत विधीयताम विधीयन, ये बनेगा हमारा प्रथम पुरुष द्विवचन का रूप बनेगा, ठीक। और विपरीता गतिर्यस्य, गति प्लस यस्य षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, शह कष्टम लभति लभेति लभन्ते, ये हमारी आत्मनेपद की एक वचन की क्रिया बनी हुई है लट लकार की, ध्यान रखें। फिर अन्वय देखें, यत अद्यतनीयम कार्यम स्यात् ततः अद्यैव विधीयताम यस्य गति विपरीता अस्ति सः ध्रुवम कष्टम लभेत। और जो आज कार्य करना है उसे आज ही कर लेना चाहिए, नहीं तो हमेशा यह गति इसकी विपरीत होती है और हमें बाद में उसका कष्ट भोगना पड़ता है, हानि होती है। शब्दार्थ देखें, चीत्कार, चीत्कार का मतलब चिल्लाना या चीख, झटिति का मतलब शीघ्र, अनुमतिम का मतलब आज्ञा, अकार्य का मतलब बुला करके, प्रायतते माने, प्रायतते मतलब कोशिश करती हूँ, अब गच्छति माने समझती, अब गच्छति का मतलब समझती हूँ, मैं सारी बातों को समझती हूँ। पीड़म माने दर्द, शुष्कम माने सूख जाना, ध्रुवम माने निश्चित रूप से, उक्तम माने कहा गया है। अद्यतनीय माने आज का, अद्यैव माने आज ही, विधीयताम माने करना चाहिए, जो आज का कार्य है उसे आज ही करना चाहिए। जब गाय को सुबह शाम लगाने की प्रक्रिया बनाई गई है, यह प्रकृति का नियम है, उसे परिवर्तित क्यों कर रहे हो? ऐसा तो फिर सब लोग ना करने लगे। और अगर ये गाय जो हमारे गाय दूध देती है, भैंस हमारी जो दूध देती है, ये इसको ये नित्य प्रतिदिन सुबह शाम दूध देने वाले ये प्रक्रियाएं हैं, ये प्रकृति का नियम है। अगर ऐसा नियम बदलता होता तो एक दिन खा लेंगे हम इतना सारा तो महीनों ना चल जाए। ऐसा नहीं है, ये प्रकृति का नियम है। आप सुबह खाओगे फिर शाम को भूख लगेगी ही, ठीक। तो ये नियम है, प्रकृति के नियम को बदलने का प्रयास मत करो। और वही यहाँ पर मल्लिका और चंदन ने करने की कोशिश की और उसका उन्हें परिणाम मिला। देखिए अब सर अर्थ अर्थ देखें, मल्लिका कहती चीख सुनकर के शीघ्र प्रवेश करके, हे नाथ क्या हुआ, तुम कैसे खून से लथपथ सने हुए हो।
तब चंदन कहता है, गाद गाय दूध दुहने की आज्ञा नहीं देती है, दोहन प्रक्रिया आरंभ करते ही मुझे पीटती मारती है। मल्लिका गाय को स्नेह से और वात्सल्य से बुला करके दोहने की कोशिश करती है, किंतु दूध से हीन दूध से हीन गाय ही है ऐसा जानती है, ऐसा वो जानती है। और मल्लिका कहती है चंदन से, हे नाथ, हम दोनों के द्वारा अति अनुचित किया गया है। जो महीने भर तक गाय का दोहन नहीं किया गया वह गाय पीड़ा अनुभव कर रही है, इसलिए वह हमें मार रही है। इसीलिए वह क्या कर रही है, मार रही है, क्योंकि गाय का दूध तो अब सूख चुका है, सूख चुका है गाय का दूध। चंदन कहती है, हे देवी, मेरे द्वारा भी जाना गया है। चंदन कहता है, हे देवी, मेरे द्वारा भी जाना गया है कि हम दोनों के द्वारा सर्वथा अनुचित ही किया गया है, जो पूरे महीने तक दोहन नहीं किया गया, इसलिए दूध सूख गया है। सत्य ही कहा गया है, जो आज का कार्य है वह आज ही करना चाहिए, जिसकी गति विपरीत होती है निश्चित रूप से कष्ट प्राप्त करता है। इसीलिए हमें आज का कार्य आज ही कर लेना चाहिए। चंदन देखिए, अब चंदन के बाद आगे देखें मल्लिका। मल्लिका बोलती है आठवें नंबर के पैराग्राफ में, मल्लिका क्या बोलती है, आम, आम भरता, भरता। अब ये भरता बैगन भरता आलू भरता नहीं है, भरत माने ये पति के लिए कहा गया, ठीक, ये किसके लिए कहा गया है, भरत माने पति के लिए। मल्लिका कहती है आम भरता, हाँ पतिदेव, सत्यमेव मयापि पठितव्यम, सत्यमेव, सत्य कहते हैं आप, मैंने भी ये पढ़ा है। आज पढ़ने की बात कर रही हैं, पहले ज्ञात नहीं हुआ। मयापि मेरे द्वारा भी पठितम यत, बोले पढ़ा गया है, बोले जो सुविचार्य विधातव्यम, सुविचार विधातव्यम, देखें मेरे द्वारा भी बोले पढ़ा गया है क्या, सुविचार्य विधातव्यम। देखें जरा, ये देखें क्या कहा, सुविचार विधातव्यम अकार्य कल्याण कांक्षिणा यह करोति विचार्यैता सा विसीदति मानवा। मेरे द्वारा भी बोले ये कहा गया है, देखें सुविचार, सुविचार मेरे द्वारा भी ये कहा गया है, देखें जरा, मेरे द्वारा भी बोले ये कहा गया है, सुविचार विधातव्यम कार्यम कल्याण कांक्षिणा यह करोति विचार्यैतत् सा विसीदति मानवा।
जो विचार पूर्वक जो विधाता के द्वारा कल्याण कामना करता है वो कांक्षा रखता है, शाह करोति विचारियत, जो विचार पूर्वक कार्य नहीं करता विषीदति मानवा, वह हमेशा कष्टकारी में होता है। वह मानव जो विचार पूर्वक कार्य नहीं करता है। किंतु प्रत्यक्षम अद्य एव अनुभूतम एतत्, लेकिन बोले आज मैंने प्रत्यक्ष रूप से ये देख भी लिया है, ये मैंने प्रत्यक्ष रूप से आज देख भी लिया है। तब सर्वे, तब सभी कहते हैं, सब क्या कहते हैं, दिनस्य कार्यम तस्मिन्नैव दिने कर्तव्यम यह एव न करोति सः कष्टम लभते ध्रुवम। जो दिन का कार्य दिन में ही नहीं करता और यह एव न करोति सः कष्टम लभते, वह हमेशा कष्ट को प्राप्त करता। जो आज का काम आज ही नहीं करता और उसी दिन नहीं करता और उसको हमेशा क्या है, कष्ट प्राप्त करता। आगे देखें, जवनिका पतनम, जवनिका का मतलब पर्दा गिरता है। अब पर्दा गिरता है, देखें पर्दा गिरता है, सर्वे मिलित्वा गायन्ति, सब मिलकर के क्या करते हैं, गाते हैं। सब मिलकर के गायंती माने गाते हैं कि आदानस्य प्रदानस्य कर्तव्यस्य च कर्मणा क्षिप्रं क्रियमाणस्य काला पिबति ददृशम तदृशम। देखें, आदानस्य प्रदानस्य कर्तव्यस्य च कर्मणा क्षिप्रं क्रियमाणस्य काला पिबति तदृशम। पर्दा गिरता है और सब मिलकर के गाते हैं, गायंती। ये देखिए गायंती में रूप लगा हुआ है, गायती गायता गायंती, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप। सर्वे में सप्तमी सभी मिलकर के गाते हैं, मिलित्वा में हमारी कित्वा प्रत्यय लगा हुआ है, मिलकर के गाते हैं। आदानस्य में षष्ठी विभक्ति, प्रदानस्य में षष्ठी विभक्ति, कर्तव्यस्य में षष्ठी विभक्ति लगा हुआ है। क्षिप्रम क्रियमाणस्य में भी षष्ठी विभक्ति, पिबति पिबता पिबंती में लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप ठीक लगा हुआ है। अन्वय में कल्याण कांक्षुणा कार्यम सुविचारम, कल्याण की कामना करते हुए कार्य को सुविचार और विधातव्यम, विधाता के नियम के अनुसार करना चाहिए। यह मानवा, जो मानव एतत् आविचार्यम करोति, जो मानव आविचार करके करते हैं, सा विसीदति, वह दुख को प्राप्त करते हैं। क्षिप्रम अक्रीड्यमाणस्य आदानस्य प्रदानस्य कर्तव्यम च कर्मणः तदृशमम कालः पिबति, उसको हमेशा काल ही उसको डस लेता है। देखें अर्थ, देखें इसके शब्दार्थों को देख लें, शब्दार्थों के बाद अर्थ देखेंगे। देखें सुविचार क्या लिखा है, सुविचार अच्छी तरह सोचकर, विधातव्यम माने करना चाहिए, और कल्याण कांक्षणा का मतलब कल्याण चाहने वाले के द्वारा, विषीदति माने दुखी होता है, तस्मिन नैव माने उसी ही, जब निकाह माने पर्दा, जब निकाह माने पर्दा, और आदानश्च माने लेने के और प्रदानश्च माने देने के, क्षिप्रम माने शीघ्र, अक्रियमाणस्य माने ना किए हुए का, रसम माने आनंद और काला माने समय, आदानश्च माने लेने की। देख रहे हैं ना, सरल अर्थ को देख लीजिए, सरल अर्थ में क्या उन्होंने बताया है। अर्थ में देखें, हाँ स्वामी, मल्लिका कहती है हाँ स्वामी सत्य ही है, मेरे द्वारा भी पढ़ा गया है कि कल्याण चाहने वाले के द्वारा अच्छी तरह सोच विचार कर ही कार्य करना चाहिए। जो मनुष्य बिना विचारे यह करता है वह दुखी होता है, वह दुखी होता है और उसे सोच विचार कर ही कार्य करना चाहिए। किंतु प्रत्यक्ष रूप से आज यह अनुभव भी कर लिया गया है, अनुभव भी हो गया है। सब कहते हैं दिन का कार्य उसी दिन करना चाहिए, जो ऐसा ना करता हो वह निश्चित ही कष्ट को प्राप्त करता है। अब सब ज्ञान दे रहे हैं, पहले ज्ञान कोई नहीं दिया, बहुत ज्ञान दे रहा है। ठीक, पर्दा गिरता है, सब मिलकर के गाते हैं। लेने के देने तथा करने योग्य कर्म के तुरंत न किए जाने पर उसके आनंद को काल भी पी जाता है, अर्थात आनंद नष्ट कर देता है। अर्थात जो लेना है वो अभी दो, लेना है जो अभी ले लो, और जो देना है वो अभी दे दो, और जो करने योग्य कर्म है उसे तुरंत कर लेना चाहिए, क्योंकि बाद में उसे काल, नाग, ठीक, यमराज उसको डस लेता है और हमारा आनंद समाप्त हो जाता है। जैसे मान के चलिए आज आपको कुछ खाने की इच्छा हो रही, उसी टाइम आपको खाने को मिल जाए तो उसका एक सुकून, आनंद अलग होगा, बाद में मिलेगा आनंद खत्म हो जाएगा। इसीलिए उसको हमें समय पर कर लेना चाहिए। चलिए, ये हमारा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन पूरा हुआ। आप लोगों ने ध्यान रखना कि आप लोगों ने बहुत अच्छे से इसको पूरा कर लिया है और इसको अच्छे से पढ़िएगा। ये परीक्षा के समय हमें बहुत साथ देता है, क्योंकि वैसे ये पूरा हमारा देखें तो तीन साढ़े तीन घंटे चार घंटे का हो जाता है पार्ट वन में देखें, लेकिन ये हमारा एक डेढ़ घंटे में दो घंटे में पूरा हो गया है, तो आधे से आधा समय हो गया। परीक्षा के समय ये हमारा रिविजन कार्य में बहुत समय हमारा क्या करता है, ये साथ देता है। तो आप लोग भी बहुत अच्छे से पढ़ते रहिएगा, क्योंकि आपका भारत का नंबर वन एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains जो आप लोगों को हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन देता है और आप लोगों के लिए हमेशा तत्पर रहता है। तो आप लोग भी, आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आपका सीबीएसई हिंदी मीडियम हो, चाहे आपका इंग्लिश मीडियम हो, चाहे आप यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड कहीं से भी हो, एमपी बोर्ड से, तो बिल्कुल भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस आप लोगों ने को अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर अभी आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करते रहिएगा, बेल आइकन को दबाते रहिएगा, ध्यान रखना। और अगर नोट्सों की ज़रूरत आपको पड़ती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाएं और आपको ई नोट्स और ई बुक्स के माध्यम से यहाँ से नोट्स भी प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। ध्यान रखिएगा। आपको अगले वीडियो तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। जय तु संस्कृतम, जय तु भारतम।